हे गाइस, मैं हूं SANJIV PANDEY, आप देख रहे हो आपका अपना चैनल EduMantra। यहां पर करने जा रहे हैं हम 10th GEOGRAPHY का एक और चैप्टर और उसका नाम है MANUFACTURING INDUSTRIES। अगर आपने इकोनॉमिक्स में जो चैप्टर है हमारा सेक्टर्स ऑफ इंडियन इकोनॉमी अगर पढ़ा है तो उसमें आपको पता होगा कि ये जो MANUFACTURING INDUSTRY है ये कहाँ पर आता है, ये आता है सेकेंडरी सेक्टर में, है ना। तो आज हम इसी के बारे में डिस्कस करेंगे, आ, कितने टाइप की इंडस्ट्रीज है जो हमारे इंडिया में है और उससे क्या-क्या आउटपुट निकल रहा है, क्या डिफिकल्टीज है उससे जुड़ी हुई है, सब कुछ हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले शुरू करते हैं कि भैया क्या होता है manufacturing process. Okay, the production of goods in large quantities after processing from raw material to more valuable product is called manufacturing. ठीक है, तो मैन्युफैक्चरिंग यानी क्या होता है कि कोई भी गुड्स है ना, कोई भी सामान, कोई भी ऑब्जेक्ट जो जो हम क्या करते हैं लार्ज क्वांटिटी में हम प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है, by processing it from raw material, raw material को प्रोसेस करके। जैसे आपको पता होगा कि कॉटन से हम कॉटन के फैब्रिक बना सकते हैं, है ना, एक ही बार में नहीं तो जो प्रोसेस होंगे उसके अंदर। शुगर से शुगर, सॉरी शुगर केन से शुगर बनेगा। तो ये सब क्या है, ये सब MANUFACTURING INDUSTRY के अंदर आता है। कुछ ना कुछ चीज़ मैन्युफैक्चर हो रही है, है ना, कोकोनट ऑयल, तो ये जो भी चीज़ें हैं वो सब मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में आते हैं। तो किसी भी गुड्स का प्रोड्यूस करना on large scale after processing it from raw materials is called manufacturing. ठीक है, अब देखो यहाँ पर जैसे कि paper is manufactured from wood, ठीक है, sugar is manufactured from sugar cane, okay, manufacturing industry fall in the secondary sector, ये तो मैंने बता ही दिया। And it is the backbone of development both in terms of general and economic. ठीक है, आपको पता होगा कि मैन्युफैक्चरिंग का कितना बड़ा रोल होता है देश के डेवलपमेंट में, चाहे जनरल टर्म्स में बात करें या इकोनॉमिक जीडीपी के टर्म्स में बात करें, दोनों ही रोल, दोनों ही पार्ट में जो है, दोनों तरह के डेवलपमेंट में मैन्युफैक्चरिंग का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। ठीक है ना। अब यहाँ पर आगे देखते हैं what is the importance of manufacturing industry. देखो थोड़ा सा और पॉइंट्स हम देख लें कि क्या क्या इसका इंपॉर्टेंस है। तो सबसे पहला तो है reduce, it reduce the heavy dependence of people on agricultural income by providing them jobs in secondary and tertiary sector. तो ऑब्वियसली ये सेकेंडरी सेक्टर में भले ही आता है MANUFACTURING INDUSTRY, पर इसकी वजह से ही टर्शियरी सेक्टर में क्रिएटेड है, है ना। चाहे ट्रांसपोर्ट की बात करें, चाहे कोई भी सर्विसेज की बात करें, तो जो भी टर्शियरी सेक्टर है वो भी इसी के ऊपर मेनली डिपेंड करता है। तो सेकेंडरी सेक्टर का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट माना जाता है इस MANUFACTURING INDUSTRY को। तो क्या पहला बात क्या बताया गया है कि आपको पता है कि इंडिया जो है ये ऐसा देश है जहां पर ज़्यादा डिपेंडेंसी लोगों की, अगर जॉब्स एम्प्लॉयमेंट्स की बात करें तो वो कहाँ पर है, एग्रीकल्चर में। ठीक है, तो अब उसको आ, उस लोड को कम करना है। अगर अगर हम चाहते हैं कि लोगों को और ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट क्रिएट हो या ज़्यादा डिपेंडेंसी जो है वो वहाँ ना रहे, तो उसके लिए इसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस बनता है MANUFACTURING INDUSTRIES का। ओके, दूसरी बात यह है कि industrial development is a pre condition for eradication of unemployment and poverty from our country. तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब सिंपल यही है कि इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट जब होता है तो उसी से धीरे धीरे हम क्या मान सकते हैं कि उसी से ये होगा कि जो अनएम्प्लॉयमेंट है या पॉवर्टी है वो जा सकता है, ख़त्म हो सकता है। तो अगर हम चाहते हैं कि ये जो बेरोज़गारी है, जो गरीबी है, उसको दूर किया जाए, तो इसके लिए बहुत ज़रूरी क्या है कि हमको इस सेक्टर में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट जो है हमको करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। ठीक है, और क्या इंपॉर्टेंस है? Export of manufactured goods expands trades and commerce, trade and commerce and brings in much needed foreign exchange. तो जब हम uh, कोई भी चीज़ को मैन्युफैक्चर करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग जब uh, होती है हमारे देश में ज़्यादा, तो क्या होगा कि उसको हम एक्सपोर्ट कर पाएंगे और उससे क्या होगा, फॉरेन करेंसी हमारे देश में आ पाएगा। अब इसका हम बहुत सीधा सा एग्जाम्पल दे सकते हैं, जैसे चाइना ने जो पिछले कुछ आ, समय में जो किया है, ठीक है, आ, उनका जो इकोनॉमी इतना हाई हुआ है, क्या कारण है? मैसिव लेवल पे वो लोगों ने क्या किया है, इस चीज़ पे ध्यान दिया, बहुत मैसिव लेवल पे लॉट मास प्रोडक्शन किया और इतना मैन्युफैक्चरिंग करने से अब क्या है कि उनके देश में हर तरह के डेवलपमेंट, चाहे वो इकोनॉमिक हो या जनरल हो, वो हुआ है। ठीक है ना, इस चीज़ को मानना होगा हमें, है ना। ऐसा नहीं कि हम ही हम बस यही कहें कि भाई हम ही शेर हैं हमेशा ही, हमको कुछ चीज़ें सीखनी भी होंगी, ठीक है ना। तो ये बात हमको समझनी है कि अगर फॉरेन एक्सचेंज हम चाहते हैं कि हमारे पास आए, दुनिया भर की करेंसी हमारे पास जमा हो जिससे हम अमीर हो जाए, तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हमको इस MANUFACTURING INDUSTRIES पे इस पे ध्यान देना होगा और चीज़ों को जो भी हम प्रोड्यूस कर रहे हैं उसको एक्सपोर्ट करना होगा। ओके, तो सिर्फ यहाँ पर सेल्फ सफिशिएंट होने से काम नहीं चलेगा। India's prosperity lie lies in uh, increasing and uh, diversifying its manufacturing industry as quickly as possible. तो यहाँ पर अगेन वही बात बोली गई है कि अगर हम चाहते हैं कि हमारा देश सही मायने में जल्द से जल्द डेवलप करे, तो इसके लिए बहुत ज़रूरी होगा कि हमको इस सेक्टर पे बहुत खास करके अच्छे से फोकस करना होगा। और यहाँ पर देखो क्या बताया गया है, countries that transform their raw material into wide variety of furnished goods of higher value are prosperous. तो यहाँ पर यह बताया गया कि कौन सा देश अमीर होता है। देखो ऐसा नहीं कि हमारे यहाँ कोई रिसोर्सेस नहीं है, नेचुरल रिसोर्सेज नहीं है, है हमारे यहाँ पर भी अगर बात करें तो छोटा नागपुर प्लेटो या झारखंड, उस उस हिस्से में अगर हम बात करें बहुत सारा मिनरल्स हमको मिलता है, पर आ, क्या हम हम आ, हम क्या करते हैं, हम बेसिकली वो जो आयरन है, रॉ आयरन है, उसको हम एक्सपोर्ट करते हैं।
और वो जो कंट्री उस चीज़ को एक्सपोर्ट कर रहा है वो उसको स्टील में कन्वर्ट करके, स्टील में प्रोसेस करके फिर हमको बेच देता है हायर अमाउंट में। समझ रहे हो इस बात को कि हम हम रॉ मटेरियल एक्सपोर्ट करते हैं, है ना, रॉ मटेरियल की दाम ज़्यादा नहीं मिलती है। तो इससे अच्छा क्या होगा कि हम रॉ मटेरियल से कुछ जो भी एडवांसमेंट है वो मशीनरी वो चीज़ों को यूज़ करके और रॉ मटेरियल से हम क्या करें, रॉ मटेरियल को यूज़ करके और प्रोसेस्ड गुड्स बनाए, जो फाइनल प्रोडक्ट है वो बना के बेचेंगे तो ज़्यादा दाम मिलेगा। तो आयरन एक्सपोर्ट करने से अच्छा है कि स्टील एक्सपोर्ट करेंगे, ठीक है, या स्टील एक्सपोर्ट करने से अच्छा है कि हम मशीनरी एक्सपोर्ट करेंगे। जितना ज़्यादा हम लास्ट लेवल में फाइनल प्रोडक्ट हम बनाएंगे उतना ज़्यादा हमको आमदनी होगा, उतना हम प्रॉस्परस होंगे। और यही चीज़ करती है जो डेवलप्ड कंट्रीज होती है। जो भी डेवलप्ड कंट्रीज होती है वो रॉ मटेरियल एक्सपोर्ट करने में बिलीव नहीं करती, क्योंकि रॉ मटेरियल एक्सपोर्ट करने में ज़्यादा पैसा, ज़्यादा प्रॉफिट नहीं होता। क्या एक्सपोर्ट करना पसंद करती है वो? फिनिश्ड गुड्स, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखना है। आगे देखते हैं एग्रीकल्चर एंड इंडस्ट्री, क्या ये रिलेटेड है? ऑब्वियसली दे आर रिलेटेड, ठीक है। Agriculture and industry are not exclusive of each other, ऐसा नहीं कि एक दूसरे से वो अलग हैं, they move hand in hand, ठीक है, दोनों एक साथ ही जनरली uh, होते हैं, ठीक है। या फिर अब यहाँ बात करें industries depend on agriculture for raw material, है ना, जैसे बहुत सारी इंडस्ट्रीज है डायरेक्टली जो डिपेंड करती है एग्रीकल्चर पे फॉर द रॉ मटेरियल, जैसे हमने बोला कॉटन टेक्सटाइल वाली इंडस्ट्री होगी, या तो फिर पेपर इंडस्ट्री होगी, ठीक है, शुगर केन शुगर इंडस्ट्री होगी, तो ये सब जो है वो एग्रीकल्चर पे ही डिपेंड करते हैं। और दूसरा वे भी देखो, and sell their product such as irrigation pump, fertilizer etcetera. मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंडस्ट्री ही एग्रीकल्चर पे डिपेंड करती है, एग्रीकल्चर भी इंडस्ट्री पे डिपेंड करता है। कैसे? जो पंप होता है, है ना, पानी का जो पंप होता है, फर्टिलाइजर्स होते हैं, वो सब जो फार्म में चाहिए वो कहाँ से बनता है? इंडस्ट्री में बनता है, है ना। इसके बाद बात करते हैं industries have assisted agriculturist in increasing their production and also made the production process very efficient. तो जो इंडस्ट्री है उसकी वजह से हम कह सकते हैं कि जो एग्रीकल्चर है उसका भी डेवलपमेंट हुआ है या वहाँ भी प्रोडक्शन बढ़ा हुआ है, है ना। चाहे हम बात करें मॉडर्न फार्मिंग की, जहाँ पर मॉडर्न इक्विपमेंट्स यूज़ होते हैं, चाहे पेस्टिसाइड या फिर फर्टिलाइज़र, ये सब चीज़ें जो है ये सब कहाँ से हो पा रहा है? इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट से ये चीज़ें हो पा रही है। और बहुत सारे इनडायरेक्ट चीज़ें भी है ना, जैसे मान लो कि अगर हम बात करते हैं कि जब डेवलपमेंट होता है, जब मान लो रोड बनते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर जब पूरा तैयार होता है, जब गांवों तक रोड्स बनते हैं और कैनल बनते हैं, तो वो सब चीज़ों से क्या होता है? ट्रांसपोर्ट, चीज़ों का ट्रांसपोर्ट हो पाएगा, एग्रीकल्चरल जो जो भी रॉ जो भी चीज़ें चाहिए फॉर एग्रीकल्चर वो आएंगे, है ना, ट्रैक्टर और ऐसी मशीनरीज जो होंगी वो आएगी, है ना, और जब कैनल बनेंगे तो वो सब, जब बेसिकली डेवलपमेंट हो रहा है, इंडस्ट्रीज की वजह से डेवलपमेंट भी हो रहा है और वही डेवलपमेंट एग्रीकल्चर के लिए भी फायदा कर रहा है। तो ये obviously they are all dependent, ऐसा नहीं कि किसी एक का रोल कम ज़्यादा है, दोनों एक दूसरे के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इसके बाद इन टर्म्स ऑफ ग्लोबलाइजेशन, अब बात कर लेते हैं ग्लोबलाइजेशन के हिसाब से, ठीक है, पूरी दुनियादारी के हिसाब से। तो सबसे पहला है our industry needs to be more efficient and competitive. हमारी जो इंडस्ट्रीज है, ठीक है, उसको बहुत ज़्यादा एफिशिएंट और कंपिटिटिव बनना पड़ेगा। Self sufficiency alone is not enough. ऐसा नहीं कि हम सिर्फ ये कहें कि हाँ हमने इतनी चीज़ प्रोड्यूस कर ली कि हम अपनी नीड्स को पूरा कर सकते हैं, सिर्फ इसी से काम नहीं चलेगा, ठीक है। जैसा कि हमने बताया हमको एक्सपोर्ट की भी ज़रूरत है। और क्या यहाँ पर our manufactured goods must be at par in quality with those in the international market. मतलब यहाँ पर ये कहा गया है कि ठीक है आप अपने लिए चीज़ें बनाओ, मतलब हम बात करते हैं इंडिया की, हम अपने अपने देश के लिए हम चीज़ें बनाएं, पर जैसे मान लो कि हम हम मेक इन इंडिया की बात करते हैं, हमारे यहाँ पे मान लो हमने हमारी कोई कंपनी ने, इंडिया की कंपनी ने प्रॉपर यहाँ पे मोबाइल फ़ोन बना लिया है ना, पूरा कंप्लीटली यहीं का मोबाइल फ़ोन बना हुआ है, हर चीज़ यहाँ पर बनी हुई है। तो सर क्या सिर्फ इतना ही इनफ होगा क्या कि हाँ भाई चलो हमारे पास ब्रांड आ गया, अलग अलग ब्रांड के मोबाइल फ़ोन आ गए, क्या इतना ही इनफ होगा क्या? नहीं, ठीक है, हमारे देश में बना है ठीक है, लेकिन उसकी जो क्वालिटी है, उसका जो रिस्पॉन्स है, उसका जो परफॉर्मेंस है, वो क्या होना चाहिए, वो इंटरनेशनल मार्केट से जो चीज़ें इंपोर्ट होती है उसके उसके लगभग उससे पैरेलल होना चाहिए, उसकी क्वालिटी भी मैच करनी चाहिए, वर्ल्ड क्लास क्वालिटी होनी चाहिए, तब जाके जो है उसकी तरफ लोगों का जो अट्रैक्शन है वो बढ़ेगा और वो हम एक्सपोर्ट भी कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये बहुत ज़रूरी हो जाता है कि सिर्फ सेल्फ सफिशिएंट होने से काम नहीं चलेगा, हमको जो वर्ल्ड कंपटीशन है उसको फेस करते हुए, ठीक है, वैसी ही प्रोडक्ट जो है, वैसी क्वालिटी का प्रोडक्ट जो है या उससे भी बेटर जो है हमको बनाना पड़ेगा। ओके, सो ग्लोबलाइजेशन के हिसाब से हो गया। आगे देखते हैं contribution of industry to national income, national economy. Industrial contribution कितना है हमारे जीडीपी में या इकोनॉमी में, नेशनल इकोनॉमी में, तो वो देखते हैं। सबसे पहला, over the last two decades the share of manufacturing industry have stagnated at 17%, मतलब अटका हुआ है 17% पे of GDP out of total of 27% from the industrial sector. तो अगर हम बात करते हैं टोटल इंडस्ट्रियल सेक्टर की, तो पूरे इंडस्ट्रियल सेक्टर में अलग अलग आते हैं, जैसे कि माइनिंग और वो सब चीज़ें भी आती है, ठीक है। तो कंप्लीट uh, जो हमारा इकोनॉमी की हम बात करते हैं, जीडीपी की बात करते हैं, तो उसमें 27% इंडस्ट्रियल सेक्टर का है तो सही, लेकिन उस इंडस्ट्रियल सेक्टर में से जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है, ठीक है, जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है उसका 17% है पिछले दो दशक से, पिछले 20 सालों से, ठीक है। यानी इससे क्या बताया जा रहा है कि this is not a good signal for this part, है ना, कि वो ज्यादा इंक्रीज नहीं हुआ है, पिछले 20 साल से वो 17% पे अटका हुआ है, जबकि इसको बढ़ना चाहिए, है ना। This is Much lower in comparison to East Asian economies. हम ईस्ट एशियन इकोनॉमीज की बात करें तो उनके कंपैरिजन में वहां पर लगभग जो कंट्रीब्यूशन होता है वो 25 से 35 परसेंट तक है, हमारा 17 परसेंट पे अटका हुआ है, ठीक है। सो भाई उसके लिए कुछ ना कुछ काम करना पड़ेगा। The desired growth rate over the next decade is 12 percent, ठीक है। जो ग्रोथ रेट है वो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अगले दशक के लिए वो कम से कम 12 परसेंट का ग्रोथ रेट होना चाहिए। However over the last decade it has been around 7 percent only, है ना, 7 परसेंट पर एनम। तो 7 परसेंट का हुआ पिछले दशक में, हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इस दशक में जो है वो 12 परसेंट का हो, ताकि एक बेहतर ग्रोथ जो है वो हो पाए और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो है वो हमारे जीडीपी को अच्छा कंट्रीब्यूशन दे, ठीक है। The National Manufacturing Competitiveness Council NMCC has been set up for with this objective. तो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का जो रोल है जीडीपी में बढ़ाने के लिए, इसी ऑब्जेक्टिव के लिए ये जो एनएमसीसी है उसको सेटअप किया गया है। आगे देखते हैं भैया कि इंडस्ट्रियल लोकेशन कहाँ पर होनी चाहिए, इंडस्ट्री की लोकेशन कहाँ पर होनी चाहिए। तो ये तो बहुत लॉजिकल है। सबसे पहला cost of production at the site, कि जहां पर हम इंडस्ट्री सेटअप करने वाले हैं, जो बंदा चाहे वो प्राइवेट हो या पब्लिक सेक्टर की हम बात कर रहे हैं, तो जहां पर भी हमको इंडस्ट्री सेटअप करनी है, मान लो मुझे ही इंडस्ट्री सेटअप करनी है इस पर्टिकुलर एरिया में या कहीं पर भी, तो उस एरिया में प्रोडक्शन कॉस्ट कितना जाएगा, है ना। क्या वहां पर लेबर सस्ता है कि नहीं है, क्या वहां पर लैंड सस्ता है कि नहीं है, क्या वहां पर इलेक्ट्रिसिटी सस्ती है कि नहीं है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ों को कंसीडर करते हुए ही चीज़ों का जो गुड्स बनेंगे वहां पर उसका दाम डिसाइड होगा। अगर हर चीज़ उसको कम दाम में मुझे अगर मिल गई मान लो, तो क्या होगा कि जो प्रोडक्ट बनेगा उसका दाम भी उतना हाई नहीं रहेगा। तो कहीं पर भी इंडस्ट्रियल इंडस्ट्री सेटअप करना है तो ये बात का खास ध्यान रखना होता है कि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कितना होगा उस जगह पर, ठीक है। और मान लो कि अगर कोई चीज़ ऐसी है, ऐसा इंडस्ट्री है जो मैं गांव की तरफ भी, मैं कुछ रूरल पार्ट में भी मैं उसको सेटअप कर कर सकता हूँ, वहाँ के लेबर से भी काम चल जाएगा, और शहरों में भी कर सकता हूँ मैं, और मुझे पता है कि शहरों में लेबर जो है थोड़ा कॉस्टली पड़ेगा और इलेक्ट्रिसिटी कॉस्टली पड़ सकती है, तो मैंने मोस्टली मैंने क्या किया ऐसे में गाँव में सेटअप किया। इससे क्या हुआ, एम्प्लॉयमेंट भी वहाँ जनरेट हुआ और कम दाम में मेरा प्रोडक्शन भी हो रहा है, ठीक है। Then cost of obtaining raw material at the site. मान लो कि जो जैसे मान लो कि हम बात करते हैं थर्मल पावर प्लांट की, ठीक है ना, तो उसके लिए कोयला लगता है रॉ मटेरियल। तो अगर थर्मल पावर प्लांट की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, मतलब मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, this is not manufacturing industry, but एक छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूँ। चलो ठीक है, इसका नहीं लेते हम, शुगर केन वाले का ही केस में लेते हैं। तो अगर मैं शुगर मिल मुझे सेटअप करना है, ठीक है, तो वो मैं कहाँ कर सकता हूँ, वो कहाँ कर सकता हूँ? क्या मैं जो खेत है या जो जहाँ पर शुगर केन प्रोडक्शन होता है, प्रोडक्शन मतलब जहाँ पर शुगर केन प्रोड्यूस किया जाता है, है ना, फार्म में, उसके पास ही अगर मैं अगर इंडस्ट्री सेट करूँ, उसका मैन्युफैक्चरिंग, शुगर का मैन्युफैक्चरिंग यूनिट सेट करूँ, तो वो क्या रहेगा, दैट विल बी बेटर, क्योंकि ज़्यादा ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा नहीं होगा। ठीक है, तो cost of obtaining the raw material, वहाँ तक रॉ मटेरियल लाने में कितना खर्चा होगा वो वाला पार्ट भी ध्यान रखना होता है। और एक और बात देखो यहाँ पर बताया गया है, cost of distribution of the product, कि जो चीज़ प्रोड्यूस होगी, मान लो शुगर हमने प्रोड्यूस कर लिया, अब उस शुगर को वहां से जब सेंड करना है मार्केट की तरफ, तो उस डिस्ट्रीब्यूशन में कितना कॉस्ट होने वाला है, ठीक है, उस बात को ध्यान रखते हुए भी ये जो इंडस्ट्रियल लोकेशन है वो सेट किया जाता है। And finally obviously the decision to locate the factory at the site, है ना, वहाँ पर जो फैक्ट्री लोकेट करना है तो ऑब्वियसली गवर्नमेंट पॉलिसीज और बहुत सारी चीज़ें भी है जो जिसके बाद ही ये फाइनली डिसाइड होगा कि वहाँ पर हम सेटअप करें या फिर नहीं। ठीक है, इसके बाद urbanisation and industrialisation and urbanisation. तो जो इंडस्ट्रीज होती है और जो सिटीज़ होते हैं, अर्बनाइजेशन मतलब अर्बन एरियाज यानी सिटीज़, तो ये दोनों चीज़ें कैसे चलती है? मान लो कि कहीं पर इंडस्ट्री बना, तो तुम मतलब लॉजिकली सोचो कि कहीं पर मान लो बहुत बड़ा फैक्ट्री, बहुत बड़ा प्लांट लगाया गया, किसी चीज़ का मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है, भले ही वो आ, किसी टाइम पे वो गांव रहा होगा या रूरल एरिया रहा होगा, पर धीरे धीरे क्या होगा, जैसी फैक्ट्री बनी है तो धीरे धीरे आसपास में जॉब जनरेट हो रहे हैं, जॉब्स मिल रहे हैं लोगों को, तो क्या होगा, लोग अपने पैसे मिलेंगे तो लोग भी क्या होंगे, डेवलप होंगे, थोड़ा सा एडवांस होंगे, है ना, अपने बच्चों को पढ़ा पाएंगे और डेवलप कर पाएंगे, वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूव होगा, वहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी आएगी, स्कूल अच्छे बनेंगे, तो ऐसे करते करते क्या होगा, हॉस्पिटल्स अच्छे बनेंगे, तो वो एरिया का डेवलपमेंट हो जाएगा, है ना, यानी वो गांव से हो सकता है शहर बन जाए, यानी वो अर्बनाइजेशन हो जाएगा। तो ऑब्वियसली इंडस्ट्रियलाइजेशन और अर्बनाइजेशन का भी अपना कनेक्शन तो ज़रूर है। पहला, after an industrial activity starts urbanisation follows. Obviously कहीं पर भी इंडस्ट्रियलाइजेशन होता है तो वहां पर अर्बनाइजेशन, अर्बन एरिया में वो ट्रांसफॉर्म तो हो ही जाता है। Sometimes industries are located in और नियर द सिटीज. काफी बार ऐसा होता है कि इंडस्ट्रीज या फैक्ट्रीज जो है वो शहरों के पास ही लोकेट करते हैं। ठीक है, कारण क्या है भैया, वहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर तो अच्छा होगा ही नेचुरली, और दूसरी चीज़ ये होगी कहीं अगर मान लो किसी में कहीं पर स्किल्ड लेबर की ज़रूरत है तो ऑब्वियसली वो सिटी में ज़्यादा अवेलेबिलिटी होगी उस चीज़ की। अच्छा, और क्या होता है, Cities provide market and also provide services such as banking, insurance, transport, labor, etcetera, है ना। तो यहाँ पर सिटीज़ का और खासियत क्या है, मतलब अगर कोई मैं चाहूँगा कि मेरा इंडस्ट्री अगर इस सिटी के पास सेट हो तो उसका कारण क्या है, तो यहाँ पर बताया गया कि भाई मार्केट पास में है, ठीक है, क्योंकि अगर कोई फिनिश चीज़ प्रोड्यूस होगी तो मार्केट नज़दीक है तो अच्छी बात है, वहीं पर ज़्यादा ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा नहीं लगेगा, ठीक है, और banking, insurance, transport services better होंगी, ओके, और लेबर भी वहाँ पर प्रॉपर अच्छा खासा मिल जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से सिटी को शहरों की तरफ, सॉरी जो फैक्ट्रीज है उसको शहरों शहरों की तरफ सेटल सेटअप किया जाता है। और क्या, thus industrialization and urbanization also go hand in hand. जैसे हमने ये देखा था कि एग्रीकल्चर और इंडस्ट्रियलाइजेशन भी एक दूसरे के साथ चलते हैं, इंडस्ट्रीज, एग्रीकल्चर इंडस्ट्रीज, वैसे ही इंडस्ट्रियलाइजेशन एंड अर्बनाइजेशन का रिश्ता है। इसके बाद many industries tend to come together to make use of advantages offered by the urban cities known as uh, agglomeration uh, economies. तो यहाँ पर क्या बताया गया है, many industries tend to come together to make the advantages offered by uh, urban centers, ठीक है। मतलब क्या होता है कि काफ़ी इंडस्ट्री जो है वो सिटी की तरफ इसलिए भी uh, आती है या इसलिए भी सेटअप होती है क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा एडिशनल एडवांटेजेस मिलते हैं और ऑब्वियसली उससे जो वहाँ की इकोनॉमी है वो काफ़ी हद तक इम्प्रूव तो होती ही है, ठीक है। और ऐसे इकोनॉमी को क्या बोलते हैं, एग्लोमरेशन इकोनॉमीज, याद रखना, ठीक है, जहाँ पर अर्बनाइजेशन और इंडस्ट्रियलाइजेशन एक दूसरे को हेल्प करते रहते हैं, ऐसी इकोनॉमी जो बनती है। Okay, then we have industrial market linkage, ठीक है। तो अब जैसे कि मान लो ये सबसे पहले इंडस्ट्री में क्या रिक्वायर्ड होता है, क्या क्या इनपुट है, तो इनपुट्स क्या क्या है, raw material and component parts, ठीक है। रॉ मटेरियल चाहिए, जो मशीनरी के कंपोनेंट्स है वो सब चीज़ें चाहिए, ठीक है। फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, प्रोडक्शन के लिए क्या क्या लगेगा, लैंड है ना, जहां पर सेटअप होगा सारा, आ, इसके बाद लेबर, कैपिटल यानी पैसा, ठीक है, एंड एंटरप्रेन्योर्स, और उसके बाद में फिर इंफ्रास्ट्रक्चर। तो ये सब चीज़ें जो है इस मतलब इनपुट तो हमको रॉ मटेरियल सब लगेगा, पर फैक्ट्री सेटअप करने के लिए पैसा चाहिए, लेबर चाहिए, लैंड चाहिए, और जो उद्योगपति है वो चाहिए, तो वो बेसिकली फैक्ट्री सेटअप हो जाएगी। अब इसके बाद क्या होगा, मान लो कि प्रोडक्शन हो गया, प्रोडक्शन हो गया तो फिर नहीं, प्रोडक्शन नहीं, अभी फिलहाल क्या होगा, रॉ मटेरियल को कहाँ पहुंचाना है, ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट से फैक्ट्री तक पहुंचाना है। रॉ मटेरियल जो है फैक्ट्री तक पहुंचेगा, उसके बाद में जो चीज़ें आउटपुट में यानी जो प्रोडक्ट वहां से ऑब्टेन होगा फैक्ट्री में, जो फाइनल गुड बनेगा, उस फाइनल गुड्स को क्या करेंगे, उसको अगेन ट्रांसपोर्ट करके कहाँ तक भेजना होगा, मार्केट तक भेजना होगा। और मार्केट से जो पैसा ऑब्टेन होगा वो पैसे से प्रॉफिट भी कमाया जाएगा, लोग यहाँ सब इन सब चीज़ों में लगाया जाएगा ना, रॉ मटेरियल फिर मंगाया जाएगा, फिर कंपोनेंट्स का जो रिक्वायरमेंट है, लेबर, सबको यहीं से पैसा मिलेगा। फिर ये प्रोसेस जो है ये साइकिल चलता रहता है, ठीक है।
इसमें जो जो फैक्ट्री ओनर है वो पैसे भी कमा रहा है और उसके जो एम्प्लॉयज़ है वो भी पैसे कमा रहे हैं और बेसिकली रॉ मटेरियल भी आ रहा है और फिर से ये साइकिल चलता रहेगा, है ना। इसके बाद क्लासिफिकेशन ऑफ इंडस्ट्रीज, इंडस्ट्रीज का हम टाइप्स देख लेते हैं, ठीक है, अलग अलग क्राइटेरिया के हिसाब से। पहला है on the basis of raw material, source of raw material, ठीक है। तो एक हो सकता है सोर्स ऑफ रॉ मटेरियल के बेस पे एग्रो बेस्ड और mineral based. Agro based industry कौन सी होती है? जो जिसका जो रॉ मटेरियल है वो एग्रीकल्चर से आता है, है ना। जैसे रॉ मटेरियल फार्म से आ रहा है, एग्रीकल्चर से आ रहा है, कॉटन हो गया, वुलन हो गया या वूल हो गया, जूट हो गया, सिल्क टेक्सटाइल हो गया, rubber and sugar, tea, coffee etcetera, ये सब क्या है, एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज है, है ना। मिनरल बेस्ड कौन सा कौन सा होता है? जो जो मतलब वो इंडस्ट्री जहाँ जिसका रॉ मटेरियल जो है वो एग्रीकल्चर से नहीं आ रहा, वो मिनरल से आ रहा है, जैसे कि आयरन एंड स्टील, सीमेंट, ठीक है, एल्यूमिनियम, मशीन, पेट्रोकेमिकल, ये सब क्या है, मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज है, ठीक है। So based on source of raw material. इसके बाद और भी टाइप्स देख लेते हैं। According to the main role, क्या रोल वो परफॉर्म करता है वो इंडस्ट्री, तो उसकी बेसिस पे बेसिक और की इंडस्ट्री, और दूसरा है कंज्यूमर इंडस्ट्री। देखो बेसिक और की इंडस्ट्री में क्या है, रोल क्या है यहाँ पर, which supply their product और raw materials to manufacture other goods, example iron and steel and copper smelting and aluminium smelting. तो यहाँ पर बेसिक और की इंडस्ट्री क्यों कहा गया है, क्योंकि ये कोई चीज फाइनल, ऐसा नहीं कि कंज्यूमर के लिए कोई चीज प्रोड्यूस कर रहे हैं, पर ये नहीं रहेंगे तो आगे की कोई इंडस्ट्री नहीं बनेगी, क्योंकि यहीं से जो भी मशीनरी बनने की चीजें हैं, स्टील, आयरन, है ना, कॉपर, एल्यूमिनियम, वो सब चीजें इन इंडस्ट्री से बन निकल के आती है, ठीक है। तो जो भी मिनरल को प्रोसेस करके और फिर जो मेटल निकाला जाता है तो वो सब बेसिक इंडस्ट्री में आता है, और फिर इससे मशीन बनेगा तो ऑब्वियसली आगे कंज्यूमर के लिए मशीनरी आ गई तो चीजें बनेंगी। Consumer industry that produce goods for direct use by the consumer like sugar, toothpaste, paper, sewing machine, fan, तो कंज्यूमर को डायरेक्ट यूज करने के लिए, है ना। जैसे सिविंग मशीन जो है वो बनाना तो वो कंज्यूमर इंडस्ट्री में है, क्योंकि वो सीधे वो निकलेगा तो किसके काम में आएगा, कंज्यूमर के काम में आएगा। पर स्टील इंडस्ट्री क्यों नहीं कंज्यूमर इंडस्ट्री में है, क्योंकि स्टील बना के बॉक्स, स्टील का डब्बा या स्टील आ, सिर्फ एक रॉ फॉर्म में क्यूब बना के मतलब नहीं है, उससे कुछ चीज़ें, कुछ मशीन बनेगी ना जो लोगों के काम में आएगी, तो वो कंज्यूमर इंडस्ट्री में आएगा, ठीक है। तो ये समझ लो। Then we have on the basis of capital investment, कितना पैसा लग रहा है उस इंडस्ट्री में। अगर मान लो कि उस इंडस्ट्री का जो इन्वेस्टमेंट है, if the investment is less than one crore, एक करोड़ से कम uh, दाम अगर लगा हुआ है तो ऐसे इंडस्ट्री को क्या बोलते हैं, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री बोलते हैं। अगर इन, जो जो कैपिटल वहां पर जो इन्वेस्टमेंट है।
If the investment is more than one crore, ठीक है, अगर इन्वेस्टमेंट जो है एक करोड़ से ज़्यादा का किया गया है उस सेक्टर में या उस इंडस्ट्री में, तो उसको हम किसमें इंक्लूड करेंगे, लार्ज स्केल इंडस्ट्री। मान लो आ, मैंने कोई फैक्ट्री खोली है जिसका जिसमें जो कैप जो पैसा लगा, इन्वेस्टमेंट लगी है वो लेस देन वन करोड़ है, तो स्मॉल स्केल में आऊँगा मैं। अगर मोर देन वन करोड़ है तो क्या होगा, that will be coming under large scale industry. इसके बाद on the basis of ownership, ownership के हिसाब से अगर बात करें तो फिर उसमें पब्लिक सेक्टर, ये now we know this, public sector, private sector, joint sector, cooperative sector. तो ये वाला पार्ट आपने सेक्टर्स ऑफ इंडियन इकोनॉमी में देखा होगा। पब्लिक सेक्टर यानी सरकार की भाई चीजें है ना, ये जो सरकार ऑपरेट करती है, तो they are owned and operated by government agencies like BHEL, SAIL. आप इसका फुल फॉर्म बताना, भेल और सेल, ठीक है, ये खाने वाला भेल नहीं है, फुल फॉर्म बताना। ओके, प्राइवेट सेक्टर वो होता है जो जिसके मालिक कौन होते हैं, प्राइवेट प्राइवेटली ओन्ड होते हैं। They are they are industries owned and operated by individuals और group of individuals like TISCO है ना, टाटा क्या है, आयरन एंड स्टील कॉर्पोरेशन है ना, तो यहाँ पर टिस्को है, बजाज ऑटो लिमिटेड है, डाबर इंडस्ट्री है, रिलायंस है, ये सब क्या है, प्राइवेट सेक्टर में आता है, है ना। इसके बाद आता है जॉइंट सेक्टर। जॉइंट सेक्टर मतलब जो इतनी बड़ी बड़ी चीजें होती है जो सरकार और प्राइवेट सेक्टर मिलके, पब्लिक एंड प्राइवेट सेक्टर मिलके चलाती है, ठीक है। इसका एग्जाम्पल है ऑयल। ऑयल का फुल फॉर्म ही है Oil India Limited, is jointly owned by public and private sector. Then we have cooperative sector. Cooperative sector में क्या होता है, आपने कोऑपरेटिव ये टर्म सुना होगा अगेन इकोनॉमिक्स में, ठीक है। Industries are owned and cooperated by the producers and suppliers of raw material, ठीक है। मतलब इंडस्ट्रीज, ये इंडस्ट्री कौन सी होती है, they are owned by the producers, जो जो बंदा प्रोड्यूसर है, प्रोड्यूस कर रहा है चीजों को, है ना, या फिर सप्लायर जो है उसी का है, जो रॉ मटेरियल सप्लाई कर रहा है उसी का इंडस्ट्री है, तो वो सब कोऑपरेटिव में आता है, ठीक है। वर्कर्स और बोथ, ठीक है। तो ये सब बेसिकली जो uh, उसके रॉ मटेरियल को प्रोडक्शन में है या सप्लाई में है या वर्किंग में है, वही लोग uh, मिलके जो है यहाँ पर अगर सेक्टर uh, बना रहे, इंडस्ट्री बना रहे, तो वो इसमें आएगा कोऑपरेटिव में। They pool in the resource and share the share the profit and losses proportionately, such as sugar industry in Maharashtra, the coir industry in Kerala, ठीक है। तो कॉयर कॉयर पता है क्या होता है, जो हमारा गद्दा है, है ना, जो गद्दा जो आप देखते हो, मतलब रुई वाला नहीं, बेड के ऊपर जो गद्दा रहता है जो अलग डिफरेंट, उसमें कोकोनट कॉयर वाला भी रहता है, है ना। तो नीचे कोकोनट का कॉयर रहेगा और ऊपर जो है वो स्पंज टाइप रहेगा, तो वो वो वाली चीज़ बताई जा रही है। तो वो सब बेसिकली केरला में जो कॉयर इंडस्ट्री है या महाराष्ट्र में जो शुगर इंडस्ट्री है, ये सब कोऑपरेटिव सेक्टर वाली इंडस्ट्री में आता है, क्योंकि जो बंदे प्रोड्यूस कर रहे हैं शुगर केन या जो कोकोनट कॉयर, वही लोग मिलजुल के आपस में ये इंडस्ट्री को चला रहे हैं।
Okay, then we have based on bulk and weight of the raw material and finish finish goods. ठीक है, तो जो रॉ मटेरियल या फिनिश गुड जो है वो उसका वेट कितना है, क्या वो हैवी है, क्या वो आ, उतना हैवी नहीं है, तो उसके अंदर आएगा। जैसे हैवी इंडस्ट्री में क्या आता है, such as iron and steel industry है ना, इसमें बहुत भारी भरकम क्या आयरन और स्टील प्रोड्यूस ये करना है उसमें, तो वो हैवी इंडस्ट्री में आता है। ठीक है, ये बताना सीमेंट किसके अंदर आएगा, क्या सीमेंट यहाँ आएगा कि यहाँ आएगा, जरूर बताना। दूसरा है लाइट इंडस्ट्री। लाइट इंडस्ट्री क्या होता है, they are they are light raw materials, they use light raw materials and produce light goods such as electrical industries, है ना। जैसे मान लो कि रजिस्टर बनाने वाली कंपनी हो गई, ये जो भी कंज्यूमर, बेसिक कंज्यूमर वाली प्रोडक्शन वाली कंपनी, वो सब लाइट इंडस्ट्री में आता है। हैवी इंडस्ट्री में क्या है, जो जैसे आयरन एंड स्टील हो गया, जो भी मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री है, जो भी तुम्हारा सीमेंट वाला है, वो सब इसी में आता है। ठीक है, हैवी इंडस्ट्री में। Then we have agro based industries. Agro based मतलब क्या है, पढ़ा था हमने, सुना हमने कि जिसका रॉ मटेरियल जो है वो एग्रीकल्चर से ऑब्टेन हो रहा है, जैसे cotton, silk, jute, edible oil, ये सब क्या है, एग्रो बेस्ड है। अब यहाँ पर ना ये एक फ्लो दिया है आपके किताब में, तो मैंने इसको बता दिया। अब देखो फाइबर प्रोडक्शन, फाइबर मान लो कॉटन से, कॉटन के एकदम पतले वाले फाइबर ऑब्टेन किए गए, ठीक है, फाइबर प्रोडक्शन। अब ये फाइबर भी रॉ फाइबर भी सेल हो सकता है मार्केट में, या इसको स्पिनिंग करके इसको यान बनाया जा सकता है, थ्रेड बनाए जा सकते हैं, ठीक है, या अच्छे थ्रेड बनाए जा सकते हैं। अब वो यान भी मार्केट में सब, जैसे वूल होता है, है ना, जो जिसको हम स्वेटर बना सकते हैं, तो वो भी मार्केट में यूज हो सकता है, या वो वीविंग करके, वीविंग निटिंग करके उसको फैब्रिक यानी कपड़े बनाए जा सकते हैं। अब वो कपड़े, जो पूरा कपड़े का थान है वो ही बिक जाए, है ना। जैसे मान लो हमने शर्ट का कपड़ा खरीद के शर्ट बनाया, सिलाया, तो जो कपड़ा है वो भी बिकता है मार्केट में, फैब्रिक, और या फिर उसको प्रॉपर डाइंग प्रोसेसिंग करने के बाद उससे गारमेंट्स भी, गारमेंट मैन्युफैक्चरिंग करके गारमेंट भी हम बना सक, सेल आउट हो सकता है मार्केट में, जैसे रेडीमेड शर्ट आते हैं वो सब भी। तो ये सब जो है बेसिक बताया गया आपके टेक्सटाइल इंडस्ट्री की बात करी गई है, ठीक है। तो टेक्सटाइल इंडस्ट्री में अगर हम देखें, देखो कपड़े का पूरा जो लॉट है वो दिख रहा है आपको। It occupies unique position in the Indian economy. Textile industry की बात हो रही है कि इसका भी एक बहुत ज़बरदस्त पोजीशन है, बहुत ही यूनिक पोजीशन है हमारी इकोनॉमी के अंदर, ठीक है। It contributes to four percent towards GDP. सिर्फ अगर हम बात करें टेक्सटाइल इंडस्ट्री की, तो हमारे जीडीपी का चार परसेंट जो मतलब हमारे नेशनल इनकम या जीडीपी जो हम कहते हैं, जिससे हमारा वैल्यू, हमारे देश का इकोनॉमिक वैल्यू पता लगता है, उसमें कंट्रीब्यूशन चार परसेंट जो है वो टेक्सटाइल इंडस्ट्री का, दैट इज ग्रेट, ठीक है। It contribute significantly to industrial production and foreign exchange, ठीक है। तो अगर हम बात करें तो काफ़ी सारे, मतलब अगर हम मैं, मैं अपने आसपास के एरिया की बात करूँ या फिर लगभग मेरे ख्याल से जहाँ भी थोड़ा सिटीज़ है वहाँ आसपास में कपड़े के से जुड़े हुए फैक्ट्रीज होते हैं most of the times. Specially Maharashtra, Gujarat का तो आप सुनते हो कि कब से मतलब अंग्रेज़ उनके उनके आसपास भी उस उस समय भी यहाँ पर कॉटन टेक्सटाइल का काफ़ी ज़्यादा जो है आ, ये था, है ना। तो ऑब्वियसली इसमें फोर परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन मतलब बहुत बड़ी बात है, ठीक है। और उसके बाद फॉरेन एक्सचेंज का काफ़ी वैल्यू इससे भी ऑब्टेन होता है। मतलब आपने अगर सुना हो कि जो बहुत सारे आसपास में जो देखो जो शर्ट हम खरीदते हैं, बहुत आ, बहुत लोग होते हैं ना जो ब्रांड पहनते हैं, मतलब उनको भी ऐसा नहीं इंडिया का ब्रांड, वो बाहर का ब्रांड है ना, अलग अलग ब्रांड जो ब्रांड के जो ब्रांडेड कपड़े पहनते हैं, हमको लगता है कि यार वो विदेशों से आया हुआ कपड़ा है, ठीक है। भले ही मान लो वो शर्ट विदेश से आया होगा, पर शायद ये पॉसिबिलिटी हो सकती है कि उसका जो आ, जो फैब्रिक है वो यहाँ से बन के गया होगा। काफ़ी भी आपने अगर पता नहीं, मुझे आपने सुना है कि नहीं, मैंने काफ़ी टाइम ऐसा देखा है, काफ़ी लोग जो काम करते हैं वही बताते हैं कि जो यहाँ से शर्ट्स एक्सपोर्ट होते हैं ना, हो सकता है कि उस पर टैग लग के आपको फिर मिल जाए, ठीक है, या फिर शर्ट यहीं बन रहा है, सिर्फ टैग लग के आपको मिल जाएगा और नाम रहेगा कि हाँ वो दूसरे बाहर की किसी एमएनसी का है, ब्रांड का है, ठीक है। क्वालिटी नो डाउट अच्छी बनाई जाती है, पर वो प्रोड्यूस प्रोडक्शन यहाँ पर होता है, तो ये बात ध्यान रखना है इस चीज़ का, ठीक है। सेल्फ रिलायंट मतलब यहाँ से चीज़ें, यहाँ से जो टेक्सटाइल है बहुत अच्छी क्वालिटी का होता है जो बाहर एक्सपोर्ट किया जाता है। Self reliant and complete in value chain, that is from raw material to highest value added product. ये मैंने ऑलरेडी आपको यहाँ बता दिया कि हर एक ये वैल्यू चेन है आपका, हर एक लेवल पे जो है इसमें काफ़ी वैल्यूएबल चीज़ें ऑब्टेन की जाती हैं। तो ऑब्वियसली टेक्सटाइल इंडस्ट्री का बहुत ज़्यादा जो है यहाँ पर इम्पैक्ट है या बहुत ज़्यादा बड़ा रोल है। अब इसमें कॉटन टेक्सटाइल की अगर हम बात करें, कॉटन टेक्सटाइल्स, ठीक है, इन एंशिएंट इंडिया, मैंने ऑलरेडी बताया था आपको, ठीक है, in ancient India cotton textile, एक second, okay, in ancient India cotton textiles were produced in the with hand spinning and handloom weaving techniques, ठीक है। तो पहले हैंड स्पिनिंग और हैंडलूम टेक्निक्स चलते थे। एटीन सेंचुरी पावर लूम्स जो है वो आए, जिसमें फिर वो इलेक्ट्रिसिटी पे बेस्ड जो है प्रॉपर वो बहुत तेज़ी से जो है प्रोडक्शन यहाँ पर होने लगा। Okay, then our traditional industry suffered a setback during the colonial period because they could not compete with the mill made cotton, mill made cloth from England. तो आपको आपने सुना होगा अगर वो मैनचेस्टर और यहाँ के गुड्स की कहानी, तो ऑब्वियसली एक दौर ऐसा था जब यहाँ के जो कपड़े और यहाँ के मिल से जो चीज़ें बनती थी वो हैंडलूम से जो चीज़ें बनती थी वो बाहर जाती थी और बहुत कमाई हो रही थी हमारी। पर एक टाइम ऐसा भी आया जब बाहर की चीज़ें जो जो मैनचेस्टर में या फिर जो वहाँ की चीज़ें बनी थी, जो मशीन से बनी हुई चीज़ें थी, ठीक है, जो कपड़े थे वो यहाँ पर आ रहे थे और वो सस्ते हुआ करते थे क्योंकि वो मशीन से बने थे, मास लेवल पर बने थे। तो उससे क्या होता था, हमारे जो देश में जो वीवर्स हैं या उनके जो बने हुए प्रोडक्ट्स हैं, जो कपड़े हैं, टेक्सटाइल्स जो चीज़ें हैं, वो यहाँ कम्पीट नहीं कर पा रहे थे मार्केट में, ठीक है। तो ये एक समस्या थी यहाँ पर, ठीक है। लेकिन बाद में देखो आप यहाँ पर पावर लूम जो है वो भी इंट्रोड्यूस किए गए। The cotton textile industry was concentrated in the cotton growing belt of Maharashtra and Gujarat. पता होगा आपको ब्लैक सॉइल यहाँ पर है तो ब्लैक कॉटन सॉइल क्यों कहा जाता है, बिकॉज कॉटन यहाँ पर बहुत ज़्यादा महाराष्ट्र और गुजरात में प्रोड्यूस होता है, ठीक है। तो ज़्यादातर जो कॉटन इंडस्ट्री थी it was located here only. Availability of cotton market, transport including accessible port facility, labour, moist climate etcetera contribute towards its localization. तो क्यों महाराष्ट्र और गुजरात में ये लोकलाइज था ये, तो उसका कारण है कि जो जो कंडीशंस थी, चाहे वो नेचुरल कंडीशन ग्रो करने की या फिर यहाँ का मार्केट और जो भी लेबर, जो भी आप कह लो फैसिलिटीज, उन सब की वजह से ऐसा था कि कॉटन इंडस्ट्री महाराष्ट्र और गुजरात में लोकलाइज थे। Provided a living to farmer, cotton ball pluckers and workers engage in ginning, spinning, weaving, है ना, ये सब जो प्रोसेस होते हैं इस कॉटन टेक्सटाइल वाले पार्ट में, तो वो सब जो है यहाँ पर यहाँ के फार्मर्स के लिए एक अच्छा एडवांटेज था कि उनको जीने के लिए और एक्स्ट्रा सपोर्ट मिल रहा था, ठीक है। Creating demand support many other industries such as chemicals and dyes, ये सब का भी इसमें है ना, ऑब्वियसली जो अगर कॉटन इंडस्ट्री है तो उसको प्रोसेस करने के लिए भी केमिकल्स और डाइज का भी डिमांड होता है और इसकी वजह से this was this is already increasing this, है ना, इस पार्ट में इसको और ज़्यादा इंडस्ट्री को, कॉटन इंडस्ट्री को बढ़ावा मिल रहा है। Okay, spinning continues to be centralise in Maharashtra, Gujarat and Tamil Nadu, ठीक है। तो अभी भी अगर हम बात करें तो स्पिनिंग वाला जो टेक्निक है वो इस पार्ट में ज़्यादा सेंट्रलाइज है या, या लोकलाइज्ड है, Maharashtra, Gujarat and Tamil Nadu. Weaving is highly decentralise to provide scope for incorporating traditional skills and design of weaving in cotton, silk, zari, embroidery etcetera, ठीक है। तो वीविंग वाली जो टेक्निक है या वीविंग वाला जो प्रोसेस है वो डिसेंट्रलाइज मतलब क्या, उसको मतलब अलग अलग देश के अलग अलग हिस्से में जो है इसको डिसेंट्रलाइज किया गया ताकि अलग-अलग जो ट्रेडिशनल स्किल्स है और जो डिजाइन्स है वो आ, मिले अलग-अलग जो टेक्सटाइल्स हैं उन सब के ऊपर, ठीक है। तो वीविंग वाली टेक्निक जो है या वीविंग का जो प्रोसेस है वो उसको डिसेंट्रलाइज किया गया, उसको कहीं लोकलाइज नहीं रखा गया, ठीक है। इसके बाद the hand spun khadi provides large scale employment to the weavers in their homes as as a cottage industry. तो हैंड स्पन हाथ से बना हुआ जो खादी का जो कपड़ा है, जो गांधी जी के ज़माने से आप मतलब सुनते आ रहे हो, तो उससे भी क्या होता है, वीवर्स को एम्प्लॉयमेंट मिलता है, ठीक है, एंड uh, उसको कॉटेज इंडस्ट्री में इंक्लूड किया जा सकता है, ठीक है। कॉटेज इंडस्ट्री मतलब क्या, घर से घर पे ही वो चीज़ें कर होती है ना, तो उसके लिए उसको कॉटेज इंडस्ट्री कहा जाता है। Then we have textile trade. India exports yarn to Japan. सिर्फ ऐसा नहीं कि हमारे यार्न सिर्फ जापान को एक्सपोर्ट होता है, other countries are USA, UK, Russia, France, East European countries, Nepal, Singapore, Sri Lanka and African countries. तो यहाँ पर देखो थोड़ी सी बात समझो कि हम ना लगभग, चलो ठीक है, इससे हम हमको काफ़ी चीज़ें रेवेन्यू मिल जाती है, हम यहाँ से कपड़े या टेक्सटाइल ये सब चीज़ें एक्सपोर्ट करते हैं इन एडवांस कंट्री में अगर देखो हम, पर वहाँ से क्या आता है, अगर हम बात करें फ्रांस, यूके, रशिया, वहाँ से सोचो मतलब चार हवाई जहाज़ या दस दस एयरक्राफ्ट, फाइटर एयरक्राफ्ट दे दिए गए और उसका क्या वैल्यू होता है, ठीक है। तो अगर टेक्नोलॉजिकली हम थोड़ा सा सोचें, थोड़ा सा और ज़्यादा एडवांस करें, तो हम अगर ये सब चीज़ें अगर एक टाइम पे प्रोड्यूस कर पाएँ तो आगे जाके हम कितने एडवांस हो सकते हैं। तो ये थोड़ा समझना होगा हमको। अब हमारी जो नई एजुकेशन पॉलिसी आ रही है, ठीक है, मैं चाहता हूँ और मेरी बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन है इससे कि जो इम्प्लीमेंटेशन हो वो उतना ही ज़बरदस्त हो जितना इसका आ, इसकी बात या इसमें रूल्स और रेगुलेशंस आए हुए हैं, ठीक है, ताकि देश हमारा सही मायने में कम समय में अच्छा खासा डेवलपमेंट 2050 या 2060 ही जो समय है वहाँ पर हम डेवलप कर जाएं और we can be the developed country. India has second largest installed capacity and spindles in the world next to China, ठीक है। बात हो रही है टेक्सटाइल ट्रेड की, तो अगर हमारे पास मशीनरी की बात करें उसके लिए, है ना, तो हमारी कैपेसिटी या स्पिंडल्स जो भी है वो सेकंड लार्जेस्ट है, सबसे मतलब फर्स्ट पे कौन है, चाइना है इन सब के मामले में। Then we have okay, and then we have a large share in world trade of cotton yarn accounting for one fourth of the total trade. तो यहाँ पर एक और बात है कि देखो हम कॉटन यार्न के ट्रेड में वन फोर्थ मतलब ट्वेंटी फाइव परसेंट जो है हमारा कंट्रीब्यूशन है। लेकिन अगर हम गारमेंट्स की बात करते हैं, कपड़ों की बात करते हैं, तो उस वाले केस में सिर्फ और सिर्फ फोर, फोर परसेंट है। तो आप समझ सकते हो कि यार्न, कॉटन यार्न प्रोड्यूस करने में वी आर, uh, कंट्रीब्यूटिंग वन फोर्थ, यानी twenty five percent of the world trade. लेकिन जब हम बात करते हैं गारमेंट्स की, यानी उससे जब कपड़े बनाए जाते हैं, वो वाले केस में, उस वाले, अ, ट्रेड में हम लोग सिर्फ और सिर्फ फोर परसेंट ही उसमें हमारा रोल है। ठीक है, तो थोड़ा इस बात का अगेन ध्यान देना है कि हम फिनिश्ड गुड्स कितना ज़्यादा उसको फिनिश करके वो चीज़ हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं, उसी पे हमारा जो इकोनॉमी है उसी से इम्प्रूव होगा। Now it is drawbacks of textile industry. Drawback में आप देखो इसको कनेक्ट करूंगा ये पॉइंट को। सो, इसमें सबसे पहला है our spinning mills are competitive at global level, no doubt, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन weaving, knitting and processing units can not use much of the high quality yarn. ठीक है, तो यानी कि जब हम बात करते हैं आ, हमारे स्पिनिंग मिल्स, तो वो तो हैं, वो बेसिकली यूज़ कर लेते हैं जितना भी हम फाइबर प्रोड्यूस करें, ठीक है, लेकिन वीविंग, निटिंग और प्रोसेसिंग जो है वो that can not use much of the high quality yarn. Then most of the production is in fragmented small units which cater to the local market. ठीक है, मतलब छोटी छोटी यूनिट्स है, मैसिव लेवल पे जो है वो प्रोडक्शन जो है वो नहीं हो रहा, छोटे छोटे लेवल पे हो रहा है वो। ठीक है, many of our spinner export cotton yarn and import fabric. तो अगर हम बात करें स्पिनिंग इंडस्ट्री की यहाँ पर, तो बहुत सारे ऐसे स्पिनर्स हैं जो क्या कर रहे हैं, वो लोग कॉटन यार्न को यहाँ से एक्सपोर्ट कर दे रहे हैं और वहाँ से बेसिकली वो जो कपड़ा है, मतलब धागे को एक्सपोर्ट कर दे रहे हैं और फैब्रिक को क्या कर रहे हैं, इंपोर्ट कर रहे हैं। अगेन वही बात हो गई जो मैंने आपको बताया कि यहाँ से हम लोहा एक्सपोर्ट करें और उसी लोहे को जो बाहर से प्रोसेस करके और क्या कर दिया जा रहा है, स्टील बनाया जा रहा है, उसको इंपोर्ट कर रहे हैं। क्या हो रहा है, हमको लोहे का एक्सपोर्ट में पैसा कम मिल रहा है, लेकिन स्टील जब इंपोर्ट कर रहे हैं तो हमको ज़्यादा पे करना पड़ रहा है। तो थोड़ा इस चीज़ को हमको समझना होगा कि फिनिश फिनिश गुड्स जो है हम यहाँ से एक्सपोर्ट करें पूरा प्रोसेस करके, ना कि इंटरमीडिएट प्रोडक्ट को हम बाहर भेजें। ठीक है, then so these are certain limitations भैया कि टेक्नोलॉजी वाइज हमको हर एक सेगमेंट में थोड़ा इंप्रूव करना होगा ताकि हम फाइनल गुड जो है वो प्रोड्यूस कर पाए। Then we have reasons to import. Why do we import, क्या क्यों जर, क्या जरूरत पड़ती है हमको इंपोर्ट करने की? Power supply is erratic, then machinery needs to be upgraded, machinery जो है हमारा अपग्रेडेड नहीं है, प्रॉपर नहीं है, पावर सप्लाई इशू हो सकता है, low output of labour, labour output जो है उतना अच्छा नहीं है। Okay, and then we have stiff competition with the synthetic fibre industry. ठीक है, जो सिंथेटिक फाइबर इंडस्ट्री जैसे हमने बताया कि uh, जो जैसे कि अभी ये तो हमने जो भी बात की है सब नेचुरल फाइबर्स है ना, कॉटन हो गया, सिल्क हो गया, सिंथेटिक फाइबर एंड नाइलन हो गया, पॉलिस्टर हो गया, उसके साथ में तगड़ा कंपटीशन जो है वो नहीं फेस कर पा रहा है जो नेचुरल फाइबर इंडस्ट्री है। और इस रीजन से हम क्या कर रहे हैं, we are basically doing the imports. Jute textile की बात करते हैं। जूट तो पता होगा, वो रस्सी है ना, जिससे uh, uh, जो क्या बोलते हैं गोनी या बोरा बनाया जाता है, ठीक है। तो ये अगर हम बात करें, जैसे जूट जूट आता है ना दिमाग में, वेस्ट बंगाल का नाम जरूर आता है, ठीक है, आपने एग्रीकल्चर में पढ़ा ही होगा। India is the largest producer of raw jute and jute goods, तो ये तो पता ही होगा, ये तो हमने वहाँ भी पढ़ा था, और वो भी स्पेशली कहाँ, वेस्ट बंगाल का ही नाम आएगा। Okay, most of these are located in West Bengal. Used in making ropes, इसका इस्तेमाल कहाँ पर होता है, रस्सी बनाने में, uh, गोनी बनाने में, है ना। इसके बाद mainly along with the banks of Hooghly. ये तो मैंने बताया कि वेस्ट बंगाल, पर वेस्ट बंगाल में भी कहाँ, जो हुगली रिवर का जो बैंक है वहाँ पर जूट का प्रोडक्शन होता है। Then we have factors responsible for the Hooghly location, ठीक है, तो मतलब क्यों वहाँ पर क्या ऐसा है कि वहाँ पर जूट का प्रोडक्शन हाई होता है। Proximity of jute producing area, inexpensive water transport, मतलब जो इसका जो भी इस इसके लिए जो फैक्ट्री सेटअप किया गया है वो हुगली लोकेशन पे, हुगली वो लोकेशन क्यों बनाया गया है, वहीं पर क्यों है बेसिकली जो उसकी फैक्ट्रीज है। सो तो ऑब्वियसली वहाँ पर जूट का प्रोडक्शन हाई है तो वहीं फैक्ट्री का सेटअप सही रहेगा, ठीक है। इनएक्सपेंसिव वाटर ट्रांसपोर्ट, जो जूट का जो raw material as a raw material जब वो जाएगा फैक्ट्री के लिए, तो ट्रांसपोर्ट के लिए कौन सा तरीका वहाँ पर मेनली यूज़ होता है, जो वाटर के तरीके से, नदी के तरीके से वो ट्रांसपोर्ट कर दिया जाता है बाय बोट, शिप जो भी है। Supported by good network, good network of railway, roadway and waterway. Okay, then we have abundant water for processing raw jute, ठीक है, उसको उसके प्रोसेसिंग में पानी की ज़रूरत है और जो कि वहाँ बहुत ज़्यादा अवेलेबल है, इसलिए हुगली लोकेशन स्पेशली जो है जूट के इंडस्ट्री के लिए वहाँ प्रॉपर लोकेशन है। और क्या है वहाँ पर, और क्या खास बात है, चीप लेबर, ठीक है, वहाँ का जो वहाँ के जो लेबर है वो उतना महंगे नहीं है, ठीक है, वेस्ट बंगाल की बात हो रही है। And adjoining states of Bihar, Orissa and Uttar Pradesh. Kolkata as a large scale urban centre provide banking, insurance and port facility for export of jute goods, the jute industry supports, ठीक है। तो इन सब मेन रीजंस की वजह से जो जूट का uh, जो इंडस्ट्रीज है वो कहाँ पर है, वो हुगली रिवर पे लोकेटेड uh, है या वेस्ट बंगाल में लोकेटेड है।
ठीक है, इसके बाद challenges faced by the jute industry. अब इसके, इससे जुड़ा हुआ चैलेंजेस क्या है या फिर क्या डिफिकल्टी आ रही है अब इस इंडस्ट्री को, वो हम देखते हैं। Stiff competition with the international market, ये तो हमने वहां भी देखा कि सिंथेटिक सब्सटीट्यूट्स जो हैं, है ना, आजकल प्लास्टिक और वो सारी जो सिंथेटिक चीज़ों का रस्सी भी आजकल क्या ज़्यादा प्लास्टिक की रस्सी यूज़ होती है, कौन ज़्यादा ये वाला रस्सी कहाँ यूज़ कर रहे हैं ज़्यादा, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा जो कंपटीशन है वो सिंथेटिक जो आर्टिफिशियल फाइबर्स हैं या आर्टिफिशियल जो मटेरियल्स है उसके हाथ में कंपटीशन फेस नहीं कर पा रहा है, क्योंकि वो सस्ते भी होते हैं, मजबूत भी होता है। ओके, ये अलग बात है कि उससे पोल्यूशन वाली चीज़ें ज़्यादा कंसर्न, ज़्यादा रिलेटेड है, but again they are cheap, उसकी वजह से कंपटीशन ज़्यादा फेस करना पड़ता है। Internal demands has been on increase due to government policy of mandatory use of jute packing. Internal demand जो है uh, क्यों बढ़ रहा है जूट का, वैसे uh, क्योंकि सरकार ने इसको क्या कर दिया, कंपल्शन में लगा दिया है कि पैकिंग जो होगी वो जूट की चीज़ों से ही होगी। स्पेशली uh, अगर हम बात करें जो गवर्नमेंट लेवल पे या जो बड़े इंडस्ट्रियल लेवल पे इस चीज़ को कंपल्शन में लाया गया है। In 2005, National Jute Policy was formulated with the objective of increasing productivity, improving quality and uh, uh, ensuring good, uh, good prices to the jute farmers and enhancing the yield per hectare. ठीक है, तो यहाँ पर नेशनल जूट पॉलिसी जो है वो लाया गया था स्पेशली इस चीज़ के, इसको एनहांस करने के लिए, इस चीज़ को प्रमोट करने के लिए कि जूट का जो प्रोडक्शन है वो सही रहे। ठीक है, the growing global concern for environment friendly biodegradable materials has once again opened the opportunity for jute production. तो चैलेंज तो मेनली हम यहाँ पर देखें कि क्या चैलेंज है भैया, वो सस्ता, इससे सस्ता ऑप्शन आ गया है जो सिंथेटिक वाले में होता है, पर क्योंकि अब एनवायरनमेंट का कंसर्न आ गया है इसलिए हमारी सरकार भी और इंटरनेशनल लेवल पे भी अब इस चीज़ को, जो नेचुरल चीज़ें हैं उसको प्रमोट किया जा रहा है। बात करते हैं शुगर इंडस्ट्री की। India stands second as the world producer of sugar but occupies the first place in the production of gur and khansari. ठीक है, तो ये आपको पता होगा। ओके, आ, तो शुगर से ही बनते हैं ये सब, है ना, चाहे हम गुड़ की बात करें, खानसरी की बात करें और शुगर की बात करें। तो अगर हम शुगर की बात करते हैं प्रोडक्शन में तो we are the second largest, गुड़ और खा, खानसरी में हम लोग सेकेंड पोजीशन पे, सॉरी फर्स्ट पे आते हैं। The raw material used in this industry is bulky and haulage, uh, its sucrose content reduces. ठीक है, uh, तो यहाँ पर बेसिकली क्या बात हो रही है कि अगर समझो कि शुगर के मिल को, शुगर मिल को या शुगर के फैक्ट्री को अगर दूर सेट किया जाए, कहाँ से, जो फार्म है जहाँ से शुगर केन प्रोड्यूस हो रहा है वहाँ से अगर दूर सेट किया जाए तो क्या दिक्कत होगी? तो दिक्कत ये होगी कि एक तो ट्रांसपोर्टेशन में खर्चा लगेगा ही, और दूसरी क्योंकि वो हैवी होता है, और दूसरी चीज़ वो उतना दूर जब जाएगा ना तो उसके अंदर का जो जूस है वो भी, उसका कंटेंट भी कम हो जाएगा। So the raw material use in the industry is bulky, है ना, हैवी है, और साथ में उसका शुगर कंटेंट भी कम हो सकता है, सुक्रोज कंटेंट भी कम हो सकता है, इसलिए यहाँ पर क्या किया गया है, फैक्ट्रीज को नज़दीक सेट किया जाता है, ठीक है। The industry is seasonal in nature, so it is ideally suited to the cooperative sector. Seasonal है, सीजनल है तो क्या होगा कि भाई uh, अगर समझो ये ऐसा होता कि पूरे साल भर ऑपरेट होने वाला होता तो क्या होता कि तो इसको दूसरे लोग भी इंटरेस्टेड होते, बिजनेसमैन इंटरेस्टेड होते इसको सेटअप करने में ज़्यादा, क्योंकि सीजनल है इसलिए ये कोऑपरेटिव लेवल पे जो मिल ओनर्स हैं या जो आसपास के जो सप्लायर्स हैं वो लोग क्या करते हैं, अपने लेवल पे इस इंडस्ट्री को रन करते हैं, ठीक है। There is tendency for the mill to shift and concentrate in the southern and western states, especially in Maharashtra, ठीक है। This is because the cane produced here has higher sucrose content, ठीक है। यहाँ के जो सुक्रोज होते हैं महाराष्ट्र के, उस uh, मतलब शुगर केन, उसमें ज़्यादा सुक्रोज का कंटेंट होता है, मतलब ज़्यादा शुगर ऑब्टेन होगा। The cooler climate also ensures a longer crushing season. Moreover the cooperatives and more successful are more successful in these states, ठीक है। तो बेसिकली वही कहा जा रहा है अगेन रिपीटेटिवली कि कोऑपरेटिव सेक्टर जो है वो इसको बहुत बेहतर तरीके से हैंडल कर पाते हैं। बहुत सारे कारण है क्योंकि वो सीजनल है ये जो इंडस्ट्री है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो ये बल्कि है तो ज़्यादा दूर इंडस्ट्री सेटअप नहीं होगा, तो आसपास में लोग ही, आसपास के लोग ही इसको सेटअप करके बैठे हैं, ठीक है। और तो ये सब कारण है, बहुत सारा ये सब कारण है जिस वजह से जो लोकल लोग हैं वही इस चीज़ में ज़्यादा फोकस्ड रहते हैं, ठीक है। मेजर चैलेंजेस, क्या क्या चैलेंजेस है इससे जुड़े हुए, शुगर केन से जुड़े हुए? Seasonal nature of the industry, तो ये तो भाई दिक्कत है ही, सीजनल नेचर है इसलिए इसको बड़े जो एंटरप्रेन्योर्स है या बड़े प्राइवेट स्केल पे इसको नहीं कर रहे लोग, ठीक है, प्राइवेट सेक्टर नहीं बना रहे, कोऑपरेटिव सेक्टर में इस रीज़न से है ये। लेकिन ये इसका चैलेंज भी है, दिक्कत भी है। सीजनल है तो बाकी सीजन, मतलब कि जब शुगर केन का सीजन होगा उस टाइम पे तो शुगर मिल में काम होगा, बाकी अदर सीजन में क्या होगा, तो दिस इज डिसएडवांटेज भाई, एम्प्लॉयमेंट नहीं रहेगा, ठीक है। Old and inefficient method of production, ठीक है, तो अभी पुराने मेथड यूज़ किए जा रहे हैं जो उतने प्रॉपर एफिशिएंसी जिसकी नहीं है, ठीक है। इसके बाद ट्रांसपोर्ट डिले, ट्रांसपोर्ट डिले होता है इस वाले केस में, बल्कि है, हैवी है और इतना सिस्टमैटिक नहीं है, इस वजह से ट्रांसपोर्ट डिले होता है। Need to maximise use of baggage, baggage क्या होता है?
बैगेज क्या होता है? शुगर केन से जब जब वो जूस निकाल लिया जाता है तो जो कचरा बचता है वो कचरा नहीं होता, वो बैगेज होता है, उसको मतलब उसको बैगेज कहा जाता है। उसका इस्तेमाल कहाँ हो सकता है? उसको यूज़ करके मतलब जो अल्कोहल जो प्रोडक्शन होता है अल्कोहल वाले केस में, तो उसमें भी इस वाली की चीज़ को इस्तेमाल में लाया जा सकता है, ठीक है। मतलब बैगेज को यूज़ किया जा सकता है, बायोगैस और, और भी चीज़ों में किया जा सकता है वैसे, ठीक है। Mineral based industries, mineral based industries की बात करें यहाँ पर, अब सबसे पहला है iron and steel industry. Iron and steel industry, the iron and steel industry is the basic industry and other industries like heavy, medium and light depend on this for their machineries. तो यहाँ पर Q is a basic industry for other industry, मतलब बेसिकली वो क्या हो रहा है, आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री पे बाकी इंडस्ट्रीज डिपेंड कर रही है ना, क्योंकि चाहे हम दूसरे हैवी, चाहे हम सीमेंट की बात करें या सीमेंट इंडस्ट्री की बात करें या फिर जो लाइट, जो भी लाइटर इंडस्ट्रीज है, उन सब की जो मशीनरीज होगी वो कहाँ से आएगी, वो सब आएगी आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री। तो मतलब बहुत तगड़ा डिपेंडेंस है, सबसे मतलब ये मान सकते हो कि इसको mother of all the industry कह सकते हो, ठीक है। इसके बाद iron and steel industry is heavy industry because all the raw materials are as well as the finished goods are heavy and bulky. चाहे इसका रॉ मटेरियल हो मिनरल्स, है ना, चाहे इसका फिनिश्ड गुड्स हो, ये सब हैवी होता है, इसलिए इसको हैवी इंडस्ट्री में लिया गया है। Steel is needed to manufacture a variety of engineering goods, construction material, defence etcetera. Production and consumption of steel is often regarded as the index of country's development, ठीक है। तो स्टील का जो प्रोडक्शन है और उसका जो यूजेज है उसी से डिटरमाइन होता है कि देश का डेवलपमेंट कितना ज़्यादा है। अगर हम स्टील को ज़्यादा इस्तेमाल करें, मतलब लॉजिकली सोचो, स्टील इस्तेमाल होता है मशीनरीज में, तो इसका मतलब अगर कोई भी देश अगर ज़्यादा स्टील यूज़ कर रहा है तो इनडायरेक्टली वहाँ पर डेवलपमेंट है, क्योंकि वो मशीनरीज बना के मशीन बेचेगा बाहर, है ना, या एयरक्राफ्ट या कोई भी ऐसी चीज़, है ना, जो फिनिश्ड गुड्स है, फाइनल मशीनरी जो है वो प्रोड्यूस करेगा और वो एक्सपोर्ट करेगा तो उसको ज़्यादा पैसा मिलेगा। तो आप समझो कि कोई भी देश स्टील जितना कंज्यूम कर रहा है, समझ लो कि वो उतना उसी हिसाब से डेवलप भी होगा। एंड then अगर हम बात करें स्टील के प्रोडक्शन की, तो iron ore, coking coal and limestone, ये तीन चीज रिक्वायर्ड होती है। रेशियो देखो क्या है, four is to two is to one, इस रेशियो में ये चीजें लगती है और अच्छा स्टील प्रोड्यूस होता है। अब देखो यहाँ पर अगर स्टील को थोड़ा और हार्ड बनाना है तो उसके लिए मैंगनीज का भी थोड़ा इस्तेमाल किया जाता है उस प्रपोर्शन के अंदर, ठीक है।
Today with 32.8 million tons of steel production, India की बात कर रहे हैं, अगर आज की डेट की बात करें तो 32.8 million tons of steel production हम करते हैं, ठीक है। और जो कि अगर वर्ल्ड के क्रूड स्टील प्रोडक्शन की बात करें तो उसका कितना है, it is about India is ranking ninth, मतलब हम नाइन्थ रैंक पे हैं जो क्रूड स्टील का प्रोडक्शन है उसमें। It is the largest producer of sponge iron. तो sponge iron is basically type of iron जो बहुत ही मतलब बहुत ही uh, बोल सकते हो कि इनिशियल लेवल में फॉर्म किया जाता है, डायरेक्ट रिडक्शन से किया जाता है। ओके, रिडक्शन केमिस्ट्री में पढ़ना होगा आपको। तो ये स्पॉन्ज आयरन की बात करें तो उसमें हम लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हैं, ठीक है। अगर क्रूड स्टील प्रोडक्शन की बात करें तो हम नाइन्थ रैंक पे आते हैं। ओके, अब it is a public sector industry, no doubt, चलो पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्री है। In spite of a large of production of steel, per capita consumption of per annum is only 32 kg। Per capita consumption मतलब हमारे पॉपुलेशन के हिसाब से बात करें और एक साल में, ठीक है, अगर पर कैपिटा के स्टील के कंजम्पशन की बात करें तो it is only 32 kg, जो कि बहुत कम है। मतलब हम प्रोड्यूस तो ठीक ठाक ही कर ले रहे हैं लेकिन कंजम्पशन स्टील का बहुत कम है। और हमने क्या बात की थी कि अगर कोई देश स्टील का ज़्यादा यूज़ कर रहा है, इसका मतलब कि वो उतना ही ज़्यादा फिनिश्ड मशीनरी वो प्रोड्यूस कर रहा है और वो उसके डेवलपमेंट के लिए उस देश के लिए अच्छा है। अब देखो बात करते हैं चाइना की, कंपेयर करते हैं। Today China is the largest producer and also the largest consumer of steel. तो नो डाउट हमको पता है कि चाइना का डेवलपमेंट का जो बहुत सारा सीक्रेट्स यहाँ हमको दिखाई दे रहा है कि स्टील का प्रोडक्शन भी सबसे ज़्यादा कर रहा है और स्टील का कंजम्पशन भी सबसे ज़्यादा चाइना ही कर रहा है, ठीक है। छोटा नागपुर प्लेटो ऑफ इंडिया की बात कर रहे हैं, ठीक है, तो हमारा झारखंड और वो वाला बेल्ट जो है, Chota Nagpur plateau region has the maximum concentration of iron and steel industry. क्या कारण है देखते हैं, ठीक है। Why fact why it has maximum consumption of या concentration of the steel industry, क्यों छोटा नागपुर प्लेटो में है? पहला तो है कि वहाँ पर low cost of iron ore है ना, वहीं पर भाई पूरा जो मिनरल्स है वो मिल रहे हैं, low cost of iron ore, high grade raw materials in proximity, है ना, अच्छी क्वालिटी और लो कॉस्ट हो रहा है। दूसरा लेबर भी वहाँ पर चीप है, तो भैया वहीं पर सेटअप करना सही है। कोई भी हैवी इंडस्ट्री है ना, उसके रॉ मटेरियल के पास ही उसका सेटअप उसे इंडस्ट्री का होता है, ठीक है। Vast growth potential in the home market, ठीक है। तो ऑब्वियसली उसका जो आ, हमारे हमारे यहाँ इंडिया की बात करें तो यहाँ पर जो उसका रिक्वायरमेंट है बेसिकली वो भी बढ़ता जा रहा है, ठीक है। Then we have drawbacks of this industry. क्या है इस आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री का लिमिटेशन, वो बात कर लेते हैं। High cost and limited availability of coking coal. तो ये जो कोकिंग कोल है, कोल का एक वैरायटी है, ठीक है, इसका जो Because this is required steel के प्रोडक्शन में, तो इसका हाई कॉस्ट होने की वजह से और लिमिटेड अवेलेबिलिटी होने की वजह से, ठीक है, थोड़ा ये पार्ट डिफिकल्ट हो जाता है। Lower productivity of labour, labour जो है, लेबर जो है, जो लोग हैं उतने स्किलफुल नहीं है, इसलिए इनका प्रोडक्टिविटी कम है और इस वजह से प्रोडक्शन कम हो पाता है, ठीक है। Then irregular supply of energy, है ना, ये तो ये भी एक दिक्कत ही है जो हमने वहाँ भी पढ़ा था। तो चाहे इलेक्ट्रिसिटी की बात करें तो इरेगुलर सप्लाई होने की वजह से जो प्रोडक्शन है वो उस पर असर पड़ता है। पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करते हैं, रेलवेज़ की, रोड की, तो वो सही आ, हालत में नहीं है, उससे भी थोड़ा सा इसके ऊपर असर पड़ता है। मूविंग अहेड, इसके बाद बात करते हैं डेवलपमेंट ऑफ स्टील इंडिया। तो यहाँ पर दो मेन ऑर्गेनाइजेशंस है, ठीक है, या दो मेन अगर हम बात करें सेगमेंट से, एक है सेल यानी स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया और दूसरा है टाटा स्टील। जितने भी पब्लिक सेक्टर वाले अंडरटेकिंग्स हैं उनकी मार्केट होती है सेल के थ्रू, और जितना जो टिस्को का यानी टाटा वाला जो सेगमेंट है उनका मार्केट होता है थ्रू टाटा स्टील, ठीक है। यहाँ पर liberalisation and foreign direct investment, ठीक है, इसमें आपको पता होगा कि बाहर की कंपनियां या बाहर के जो सेगमेंट्स हैं, बाहर के जो इन्वेस्टर्स हैं वो इस इस सेगमेंट में आके इन्वेस्ट कर रहे हैं, और क्योंकि हमारी सरकार ने आ, ये लिबरलाइजेशन अलाउ किया है और इस वजह से क्या हुआ है कि this has given boost to industry with the efforts of private entrepreneurs, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं एल्यूमिनियम स्मेल्टिंग की। स्टील का देख लिया हमने, एल्यूमिनियम का देखते हैं। एल्यूमिनियम वाले पार्ट में second most important metallurgical industry in India. So after iron and steel जो सेकेंड नंबर पे जो मेटलर्जिकल पार्ट में से आता है दैट इज एल्यूमिनियम स्मेल्टिंग. और it is the light resistant to corrosion, a good conductor of heat, malleable and becomes strong where it is mixed with other metals. जैसे कि तो इसकी प्रॉपर्टी बताइए बेसिकली एल्यूमिनियम की, तो यहाँ पर ऑब्वियसली uh, उसकी डेंसिटी कम होती है, हल्का रहेगा, और स्ट्रेंथ uh, को कैसे बढ़ाया जा सकता है, तो आपको मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे ड्यूरालुमिन। तो ये जो ड्यूरालुमिन है वो एल्यूमिनियम में थोड़ी सी मिक्सिंग करके उसको बनाया जाता है, और उसकी देखो वो लाइट वेट भी होता है, उसकी जो स्ट्रेंथ है वो स्टील से भी ज़्यादा कर जा सकती है। तो इसका इस्तेमाल कहाँ हो सकता है? ऑब्वियसली जो एयरक्राफ्ट होते हैं वो बनते हैं, खाली एल्यूमिनियम से बनेंगे तो स्ट्रेंथ नहीं आएगा, वेट तो कम रहेगा पर स्ट्रेंथ नहीं आएगा। तो उसको वैसे एल्यूमिनियम में मिक्सिंग करते हैं और वो दूसरे अलॉयज बना के उसको यूज़ किया जाता है, ठीक है।
It is used to manufacture aircraft, utensils and wires. ठीक है, एल्यूमिनियम की अगर हम बात करें तो एयरक्राफ्ट, यूटेंसिल्स बनाने के और वायर बनाने के काम में आता है, पता ही है हमको। It, it has gained popularity as a substitute of steel, copper, zinc and lead in number of industries. ठीक है, काफी जगहों पे एल्यूमिनियम ने स्टील, कॉपर ऐसी मेटल्स को रिप्लेस कर दिया है। Okay, the raw materials used in the smelters is very bulky, dark reddish brown coloured rock called bauxite. तो यहाँ पर हमको पता है कि एल्यूमिनियम का जो सबसे इंपॉर्टेंट ओर है वो बॉक्साइट है, उसी का प्रॉपर्टी बताया गया है। एट एल्यूमिनियम स्मेल्टिंग प्लांट्स कहाँ कहाँ पर है? उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, केरला, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र एंड तमिलनाडु। अब मैं यहाँ पर एक और बात आपको कहना चाहूँगा कि इस चैप्टर में जो भी आपको मैप वाली वर्क दिए हैं कि कहाँ कहाँ पर आयरन स्टील इंडस्ट्री या जो भी मैप वाले इस चैप्टर में काफ़ी सारे हैं एंड आर इम्पॉर्टेंट, तो वो आपको देखना है फ्रॉम द टेक्स्ट बुक। ठीक है, और या तो हम किसी अलग सेगमेंट में उसको हम कवर कर लेंगे। ओके, वैसे है भी, हमने किया भी हुआ है जो बोर्ड्स के टाइम पे हमने उसको कवर किया था। ठीक है, prime factor for location of steel industry of the industry, aluminium industry का लोकेशन के लिए इंपॉर्टेंट बातें कौन सी कौन सी? पहला है रेगुलर सप्लाई ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, इसके बिना तो काम ही नहीं होगा ना। और दूसरा assured source of raw material, यानी कि बॉक्साइट का सप्लाई भी अश्योर्ड होना चाहिए। तो अगर ये दोनों चीजें हैं तो वहां पर एल्यूमिनियम प्लांट को हम सेटअप कर सकते हैं। ओके, इसके बाद केमिकल इंडस्ट्री की बात करते हैं। अब chemical industry is in India is fastest growing and diversifying. तो ये तो बहुत अच्छी खबर है कि इंडिया में केमिकल इंडस्ट्री जो है सबसे तेजी से ग्रो हो रहा है और डाइवर्सिफाई यानी स्प्रेड हो रहा है। ठीक है, it contributes approximately three percent of the GDP. Again textile में हमने पढ़ा था फोर परसेंट, ठीक है, यहाँ पर ये है three percent, that is absolutely great. ठीक है, it is the third largest in Asia and occupies twelfth place in world in terms of its size. ठीक है, एशिया की बात करें तो केमिकल इंडस्ट्री में हम लोग थर्ड पे आते हैं और पूरे दुनिया की बात करें, वर्ल्ड की बात करें तो उसमें हम ट्वेल्थ पोजीशन पे आते हैं। Okay, it comprises both large scale and small scale manufacturing units. Rapid growth has been recorded in both inorganic and organic sector. तो यहाँ पर केमिकल वाले में भी दो सेगमेंट हो जाते हैं, दो सेक्टर हो जाते हैं, एक होता है इनऑर्गेनिक, दूसरा ऑर्गेनिक। ठीक है, sulphuric acid, nitric acid, alkali, soda ash, ये सब आते हैं इनऑर्गेनिक में, और ऑर्गेनिक में आते हैं petrochemical used for manufacturing of synthetic fibre, plastic etcetera, petrochemical specially.
तुम बोलोगे सर इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक में क्या फ़र्क है, तो जो थोड़ा केमिस्ट्री बेसिक आइडिया होगा तो पता चलेगा कि जो भी कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन, थोड़ा साइंस आ गया अब यहाँ पर, मेरा साइंस वाला टीचर जाग गया, तो कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन से बना हुआ जो कंपाउंड होता है, जो लिविंग मैटर जैसे फॉर्म होता है, जैसे प्रोटीन हो गया या कार्बोहाइड्रेट, फैट, ये सब जो चीज़ें होती है ये ऑर्गेनिक वाले पार्ट में आती है। तो ये जो पेट्रोकेमिकल है ये कैसे ऑर्गेनिक में आ गया? ऑब्वियसली ये सब प्लांट्स एनिमल्स के डेड रिमेन्स फॉसिल से फॉर्म हुआ है, तो देख दैट कम अंडर ऑर्गेनिक। तो ऑर्गेनिक केमिकल इंडस्ट्री में इसका इस्तेमाल करके हम कुछ चीज़ें जैसे सिंथेटिक फाइबर, प्लास्टिक, ये सब चीज़ें बनाते हैं। इनऑर्गेनिक वाले में बाकी जो भी केमिकल है वो सब ऑर्गेनिक छोड़ के बाकी सब है, तो क्या है इनऑर्गेनिक है, sulphuric acid, nitric acid, they are no doubt very important, ठीक है, लेकिन वो इन इनऑर्गेनिक वाले पार्ट में। Organic chemical plants are located near the oil refineries and petrochemical plants. Obviously organic chemical plant कहाँ सेट होंगे? जहां पर रिफाइनरीज होंगे, पेट्रोकेमिकल प्लांट्स होंगे, ताकि रॉ मटेरियल उनको ज़्यादा ट्रांसपोर्टेशन ना करना पड़े, वहीं पर उनको नज़दीक से मिल जाए, ठीक है। Chemical industry is its own largest consumer, है ना। तो केमिकल इंडस्ट्री जो है आ, उनके पास भाई कंज्यूमर बहुत तगड़े हैं, या has its own largest consumer, ठीक है। बेसिक स्पेलिंग थोड़ा इसमें गड़बड़ है, ठीक है। Basic chemicals undergo processing to further produce other chemicals that are for industrial application, agriculture और डायरेक्टली फॉर द कंज्यूमर्स। तो यहाँ पर हम बात करते हैं क्यों इतने सारे uh, बहुत सारे कंज्यूमर्स क्यों हैं इस इंडस्ट्री के इस सेगमेंट में, क्योंकि जो बेसिक केमिकल्स हैं, जो भी केमिकल्स हैं, उनको प्रोसेस करके दूसरे केमिकल इंडस्ट्री दूसरे इंडस्ट्रीज के लिए उसको सप्लाई किया जा सकता है, है ना, दूसरे केमिकल एप्लीकेशन के लिए, क्योंकि आपको पता है कि एक केमिकल को प्रोसेस करके दूसरा या रिएक्शंस करके नया केमिकल्स बना सकते हैं, ठीक है। तो दूसरे इस्तेमाल में जैसे अभी एग्रीकल्चर के लिए या जो फर्टिलाइज़र या वो सब चीज़ों के लिए तो इसका रिक्वायरमेंट लगेगा ही केमिकल्स का, ठीक है। और डायरेक्ट मार्केट में भी इन सब का इस्तेमाल होगा ही, जैसे आपको पता होगा वैसलीन या जितना भी केमिकल से जुड़ा हुआ जो भी क्रीम या दवाइयाँ, मेडिसिन, वो सब क्या है, इसी पार्ट से आएंगे, है ना। इसके बाद है फर्टिलाइजर इंडस्ट्री। फर्टिलाइजर इंडस्ट्री की बात करते हैं। Centered around the production of nitrogenous fertilizers, mainly urea, phosphatic fertilizers and ammonium phosphate, DAP, ठीक है। तो यहाँ पर फर्टिलाइजर इंडस्ट्री की बात हो रही है। Complex fertilizers which are combination of nitrogen, phosphate and potash, है ना। एनपीके आपको याद होगा, एनपीके बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं जो प्लांट्स को चाहिए होते हैं एज अ न्यूट्रिएंट, ठीक है। और फर्टिलाइजर का एक बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है ये एनपीके वाला, ठीक है। Potash is entirely imported as the country does not have any reserve of commercially usable potash and potassium compounds, ठीक है। तो हमको पोटाश का हमारे यहाँ पर अवेलेबिलिटी ज़्यादा नहीं है, इसलिए इसको इंपोर्ट करना पड़ता है। India is third largest producer of nitrogenous fertilizer. क्या बात है, अगर हम बात करते हैं नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर की तो हम तीसरे नंबर पे आते हैं पूरी दुनिया में। After the green revolution the industry expanded to several other parts of the country. Gujarat, Tamil Nadu, Uttar Pradesh, Punjab and Kerala contribute towards half the fertilizer production. Okay, other significant producers are Andhra Pradesh, Orissa, Rajasthan, Bihar, Maharashtra, Assam, West Bengal. ठीक है, तो यहाँ पर फर्टिलाइजर इंडस्ट्री की बात करें तो बहुत ज़्यादा स्प्रेड है पूरे इंडिया में लगभग, आप देख सकते हो। Next is cement industry. Obviously cement का इस्तेमाल हमको पता ही है कहाँ कहाँ पर होता है यार, मतलब कहाँ नहीं होता है ना। चाहे बिल्डिंग बनानी हो, ब्रिज बनानी हो, रोड बनाना हो, रेलवे स्टेशन बनाना हो, हर जगह पर इस्तेमाल होगा ना। तो एयरपोर्ट बनाना हो, हर जगह यूज होगा, डैम बनाने के लिए, तो इसका बहुत वाइड यूज है भाई। The industry require bulky and heavy raw material like limestone, silica, alumina and gypsum. ठीक है, we have we need coal and electric power are needed apart from rail transportation. तो ये सब चीज़ें ना, सीमेंट को ट्रांसपोर्ट करना है तो उसके लिए ऑब्वियसली बहुत हैवी है, तो हैवी इंडस्ट्री में आता है, तो यहाँ पर ये सब चीज़ें जो रिक्वायर्ड है, ठीक है ना। कोल और इलेक्ट्रिक पावर का तो ज़रूरत है ही इन सब के प्रोसेसिंग के लिए, प्रोडक्शन के लिए। Found the produce of readily available market in East Asia, Middle Asia, Africa and South Asia. इन सब जगहों पर इसकी डिमांड ज़्यादा है। This industry is doing well in terms of production as well as import. तो बहुत बढ़िया कर रहे हैं हम इस मामले में, ठीक है, सीमेंट के प्रोडक्शन और इसके एक्सपोर्ट के मामले में, ठीक है ना। So that is good, going good. आगे देखते हैं ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री, यानी गाड़ियों का क्या सेगमेंट क्या चल रहा है। Provide vehicle for quick transport of good services and passengers. Obviously भाई गाड़ी नहीं देगा तो ये ट्रांसपोर्टेशन का काम कैसे होगा, गुड सर्विसेज और पैसेंजर्स का। Trucks, buses, cars, motorcycle, scooters, three wheelers are manufactured in India of course. Located around Delhi, Gurgaon, अब ये इसकी बात हो रही है ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री की, दिल्ली, गुड़गांव, मुंबई, पुणे, चेन्नई, कोलकाता और क्या है, लखनऊ, इंदौर, हैदराबाद, जमशेदपुर एंड बैंगलोर, ठीक है। तो ये सब जो है इन जगहों पर ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री लोकेटेड है, ठीक है। Mainly after the liberalisation the coming in of new and contemporary models stimulated the demand for vehicles in the market. ठीक है, तो जैसे लिबरलाइजेशन हुआ, ठीक है, अगर हम बात करें 91, 90 या उस आसपास में जब मनमोहन सिंह फाइनेंस मिनिस्टर थे, उस वक्त के से ज़्यादा मार्केट ओपन हुआ, ठीक है, इंडियन मार्केट फॉर विदेशी इन्वेस्टमेंट्स या फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स, और उसके बाद से काफ़ी ज़्यादा जो है कंपटीशन डेवलप हुआ और उसके बाद से ही काफ़ी मतलब डिमांड आया इस सेगमेंट में, ऑटोमोबाइल वाले सेगमेंट में। ठीक है, अब हम बात करते हैं IT, information technology and electronic industry. ठीक है, so it covers a wide range of products from transistor sets to television, telephone, cellular tele, telecom, pager etcetera. तो ना टीवी की बात करें, ठीक है, या इंटरनेट की बात करें या सेलुलर टेलीफोन की, टेलीकॉम की बात करें, मतलब फ़ोन एंड ऑल सब कुछ इसी सेगमेंट में आता है, है ना। Bangalore has emerge as the electronic capital of India. ठीक है, इस मामले में सबसे ज़्यादा जो टेक्नोलॉजी वाले मामले में जिसने तरक्की किया है वो बैंगलोर है। ठीक है, other important centres of electronic goods are Mumbai, Delhi, Hyderabad, Pune, Chennai, Kolkata, Lucknow, Coimbatore. Has a wide impact of employment generation. ठीक है, so it obviously this has a wide impact, क्योंकि अब यहाँ पर ना आ, देखेंगे हम उस चीज़ को, ठीक है, आगे बताता हूँ। This number is expected to increase eight fold in the next four, three to four years. ठीक है, तो यहाँ पर बहुत ज़बरदस्त तरीके से इंक्रीज होने वाला है इसमें employment in the next three to four year, because obviously यहाँ पर अब क्या हो रहा है ना, ऐसा नहीं कि हम सिर्फ अपने लिए टेक्नोलॉजी बना रहे हैं, टेक्नोलॉजी अब दूसरी कंट्रीज का भी अगर उनको बनाना है तो वो यहाँ पर काम ट्रांसफ़र कर रहे हैं, जिसको हम आउटसोर्सिंग कहते हैं। ठीक है, तो वो सब चीज़ें हो रही है। This industry has been a major foreign exchange earner in the last two और three years because of its fast growing business process outsourcing sector, यानी बीपीओ सेक्टर। पता होगा कॉल सेंटर, जो इंटरनेशनल कॉल सेंटर चलते हैं, इनबाउंड आउटबाउंड, ठीक है, केपीओज, बहुत सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से बाहर का जो पैसा है वो इंडिया आ रहा है। ठीक है, सो दिस इज ऑब्वियसली बहुत अच्छा स्कोप है सर्विस सेक्टर के मामले में। इसके बाद है industrial pollution and environmental degradation. Industries are responsible for four types of pollution. कौन सा कौन सा पोल्यूशन है भाई? हमने इंडस्ट्री बहुत सारी बात कर ली, अब पोल्यूशन की बात करते हैं। Air pollution, water pollution, thermal pollution, noise pollution. ठीक है, सो एयर पोल्यूशन पढ़ाई होगा साइंस में यार, cause by presence of high proportion of undesirable gases such as sulphur dioxide, carbon monoxide etcetera. Sulphur जब हम जब फैक्ट्रीज में कंबशन होता है फ्यूल का, या व्हीकल से जब कम चीज़ें निकलती तो एयर पोल्यूशन में पोल्यूटेड में mainly carbon dioxide, nitrogen dioxide क्या होगा, अब ये जाएंगे ऊपर पानी में मिक्स होंगे और दे फॉर्म करस्पॉन्डिंग एसिड जैसे सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड क्या फॉर्म करेगा, sulphuric nitric acid, acid rain होगा। कार्बन मोनोऑक्साइड को हेल्थ हजार्डियस माना जाता है क्योंकि वो हमारे बॉडी में जाके और it reduces it reduces the oxygen carrying capacity of blood, ठीक है। तो ये बहुत ही खतरनाक है कार्बन मोनोऑक्साइड हमारे हेल्थ के लिए directly. Airborne particulate material contain both solid liquid particle like dust, spray, mist and smoke. तो ये सब चीज़ें हवा में जाएंगी और हमारे लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। Smoke is emitted by chemical and paper paper factories, brick kilns, refineries and smelting plants and burning of fossil fuels in big and small factories. तो ऑब्वियसली इससे सब स्मोक प्रोड्यूस होता है, कई सारे फैक्ट्री से प्रोड्यूस होता है। In fact toxic gas leaks can be very hazardous in terms uh, with long term effects. ठीक है, तो ऑब्वियसली पॉइजनस गैस जब निकलेगा अगर इंडस्ट्री से तो वो तो बहुत ज़्यादा खतरनाक साबित हो सकता है लॉन्ग टर्म या शॉर्ट टर्म में भी। ठीक है, तो इसलिए बहुत ज़रूरी होता है कि जो भी डिस्चार्ज इंडस्ट्री से हो रहा है उसको कंट्रोल्ड, उसको क्या कहते हैं, ट्रीटमेंट करके और फिर रिलीज़ करना है उसको। ठीक है, चाहे वो अब हम इसके बाद वाटर का भी देखेंगे तो वहाँ भी लगभग वही चीज़ होगी। ठीक है, adverse adversely affects, so obviously this adversely affects the human health, animal, plant, buildings and atmosphere. ठीक है, आपको बिल्डिंग्स कैसे बोला तो जैसे आपको पता होगा कि ताजमहल इट इज़ अ स्ट्रक्चर, और बेसिकली जब एसिड रेन हुआ तो उसके एसिड रेन जब होता है तो उसके ऊपर कैल्शियम कार्बोनेट है तो ऑब्वियसली वो रिएक्ट करता है एसिड से और उसके ऊपर छोटे छेद जो है और पैचेस जो है वो डेवलप हो जाते हैं, जिस प्रोसेस को इचिंग या पिटिंग कहा जाता है। तो बहुत सारी चीज़ें, सिर्फ ऐसा नहीं कि सिर्फ लाइफ को ही अफेक्ट करता है ये, आ, सिर्फ ह्यूमंस को ही अफेक्ट करता है ऐसा नहीं है, obviously animals, plants and structures are also affected. ठीक है, इसके बाद बात करते हैं वाटर पोल्यूशन की। They are caused by organic and inorganic industrial waste and effluents discharge into water. ठीक है, तो जो भी वेस्ट जो आ, देखो यहाँ फैक्ट्री से निकल रहा है, देखो यहाँ पर ये कैसे झाग है, मतलब काला सा पूरा पोल्यूटेंट्स निकलता है इसमें, तो ऑब्वियसली वो एफ्लुएंट्स अच्छा नहीं है, एक्वाटिक लाइफ को भी हार्म करेगा और वाटर रिजर्वायर को ओवरऑल भी खराब करेगा। ठीक है, main culprits in this regards are paper, pulp, chemical textile and dyeing, petroleum refineries, tanneries and electroplating industries. ठीक है, तो ये सब इंडस्ट्रीज है जो, जो ज़्यादा वाटर पोल्यूशन कर रहे हैं, that release dyes, detergent acids, salts and heavy metals. ठीक है, देन थर्मल पोल्यूशन, ये क्या होता है, देखो अक्सर इसमें बता, थर्मल पोल्यूशन यानी क्या होता है कि जो वाटर बॉडीज है ना उसमें किसी तरीके से मतलब कोई मतलब उसका हीट बढ़े, कैसे भी करके उसमें अगर गर्म पानी या उस तरह का चीज़ें जब जा रही है तो वाटर बॉडीज़ का टेम्परेचर जो बढ़ रहा है, सो जनरली उसको हम थर्मल पोल्यूशन टर्म करेंगे। क्या क्या कॉजेस हो सकते हैं? So it occur when hot water from factories and thermal plants is drained in the river and pond before cooling. तो बेसिकली जब पानी को कूलेंट की तरह यूज़ किया जाता है बहुत सारे पावर प्लांट्स में, चाहे थर्मल पावर प्लांट हो या न्यूक्लियर पावर प्लांट हो, पानी को जब कूलेंट की तरह यूज़ किया जाता है तो वो उसकी वजह से पानी जो है, ऑब्वियसली अगर वो चीज़ पानी अगर कूलेंट की तरह यूज़ कर रहे हो, मतलब कि किसी चीज़ को पानी ठंडा कर रहा है तो पानी गर्म होगा, तो ये गर्म पानी जब रिलीज होगा वाटर रिजर्वायर में तो that will be obviously causing thermal pollution. ठीक है, ये अच्छा नहीं है अगर एक्वाटिक लाइफ की हम बात करें वैसे भी। ठीक है, waste from nuclear power plants, nuclear and weapon production facilities cause cancer, birth defects and miscarriages. ठीक है, मिसकैरेजेस पता ही होगा आपको। ठीक है, प्रेगनेंसी जब आ, ये हो जाती है, डैमेज हो जाती है बेबी, तो दैट इज कॉल्ड मिसकैरेज। ठीक है, so soil and water pollution are closely related. Obviously ये जो बताया हमने, इससे सॉइल और वाटर पोल्यूशन बहुत क्लोजली रिलेटेड है, क्योंकि जब ये वाटर बॉडीज अफेक्ट होगा तो इससे सॉइल पोल्यूशन भी होगा और वाटर पोल्यूशन तो हो ही रहा है। Dumping of waste, specially glass, harmful chemicals, industrial effluents, packing, packaging, salts and garbages renders the soil useless. ठीक है, तो यहाँ पर सॉइल uh, को भी बहुत डैमेज होता है अगर ये सब चीज़ें जो है हार्मफुल केमिकल्स और एफ्लुएंट्स जब uh, यहाँ पर रिलीज किए जाते हैं वाटर बॉडीज में। ठीक है, then we have rain water percolates to the soil. अब यहाँ पर रेन वाटर जो है, अगर बारिश का पानी अगर वो पोल्यूटेंट्स को लेके ज़मीन के अंदर, सॉइल के अंदर परकुलेट करेगा, अंदर जाएगा, तो ग्राउंड वाटर जो अंदर है दैट इज़ प्योर, उसको भी ये क्या करेगा, खराब करेगा, उसको भी ये कंटेमिनेट करेगा। So that is also bad effect. अब यहाँ पर नॉइस पोल्यूशन की बात करते हैं गाइस, तो ऑब्वियसली we know that इसमें कोई uh, कोई शक नहीं कि ऑब्वियसली जब अर्बनाइजेशन होगा, इंडस्ट्रीज होंगी, तो उसमें नॉइस पोल्यूशन तो वैसे ही ऐड होगा। Industrial and construction activities, machineries, factory equipments, generators, saws, pneumatic and electric drills uh, contribute to the noise pollution. ठीक है ना, तो ये सब बहुत सारी एक्टिविटीज है जो इंडस्ट्री से जुड़ी हुई है, जिससे आवाज, शोर, नॉइस जो है वो प्रोड्यूस होगा। Noise pollution not only result in the irritation and anger, it can also cause hearing impairment. ठीक है, ऐसा नहीं कि सिर्फ चिड़चिड़ापन, गुस्सा आ सकता है इस वजह से, नॉइस पोल्यूशन की वजह से आ, हमारे सुनने की शक्ति में भी असर पड़ सकता है, गड़बड़ हो सकता है। It increases the heart rate, blood pressure among other and other psychological effects, ठीक है। Then we have control of environment degradation. Control of environment degradation कैसे कर सकते हैं अब हम इस इन सब चीज़ों को control. Minimising use of water for processing by reusing and recycling it in two or more successive stages. तो ऑब्वियसली वी नीड टू, ठीक है, कोई भी चीज़ अब जब हम बात कर रहे हैं एफ्लुएंट्स की जो इंडस्ट्री से निकल रहे हैं, तो मैंने बताया कि उसको ट्रीटमेंट, ठीक है, और सिर्फ एक एक फेज़ का ट्रीटमेंट नहीं, दो या दो से ज़्यादा फेज़ का ट्रीटमेंट करके उसको निकालना चाहिए ताकि कम से कम एफ्लुएंट जो है वो, या इनफैक्ट कोई एफ्लुएंट ना निकले फैक्ट्री से बाहर, ठीक है। Harvesting of rain water to meet water requirements, ठीक है, तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग भी एक अच्छा चीज़ है जिससे कि हम क्या कर सकते हैं, आ, जो भी दिक्कत हो रही है या जो भी जितना भी पोल्यूशन हो रहा है उससे हम बहुत ज़्यादा हद तक बच पाएंगे। Treating hot water and effluents before releasing to them, तो यहाँ हमने बात किया थर्मल पोल्यूशन का, तो अगर जो हमने कहा, मतलब इनफैक्ट मैंने भी देखा है कि काफ़ी फैक्ट्री से गर्म पानी सीधे जो गटर या जो नाला होता है वहाँ डाल दिया जाता है, वो पूरा मतलब वहाँ से वेपर्स निकलते, तो वो सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए। इनफैक्ट जो थर्मल पोल्यूशन है वो तो काफ़ी ईजिली उसको कंट्रोल किया जा सकता है, बस उस पर ध्यान होना चाहिए सरकार का और जो भी जिनकी भी जिम्मेदारी, जो भी स्टेक होल्डर्स है, है ना, जो भी फैक्ट्री वाले, उनको खुद समझना चाहिए बात। Treatment of industrial effluent can be done in three phases. Okay good. यहाँ पर प्राइमरी ट्रीटमेंट बाय मैकेनिकल, तो यहाँ पर थ्री तीन फेजेस में कौन सा कौन सा होना चाहिए। देखो पहला बताया primary treatment by mechanical means this involve screening, grinding, flocculations and sedimentation. तो यहाँ पर जो प्राइमरी ट्रीटमेंट है वो मैकेनिकल तरीके से होगा, जिसमें uh, जो पार्टिकल uh, वाली जो गंदगी है वो बेसिकली सेटल करके उसको हटा दी जाएगी, ठीक है। ग्राइंडिंग या बेसिकली जो भी जो भी सॉलिड पार्टिकल्स है वो चीज़ें वो निकाल दी जाएंगी उस उस वाटर वाले आ, जो भी डिस्चार्ज करने वाले उसमें से, ठीक है। सेकेंडरी में क्या है, secondary treatment by biological process. इससे इससे क्या होगा कि जैसे कुछ बैक्टीरिया या कुछ ऐसे जर्म्स होते हैं या कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो बेसिकली सेकेंडरी लेवल पे यहाँ पर आ, मतलब जो उसके अंदर के हार्मफुल जो केमिकल्स है उसको वो कंज्यूम कर सकते हैं, ठीक है। तो and third is tertiary treatment by biological, chemical and physical process. This involve recycling of waste water, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली जो वेस्ट वाटर जो अब तीसरे ट्रीटमेंट में क्या किया जाएगा, सभी तरीके से फाइनली उसको मतलब पानी जो है वो रिसाइकल हो जाएगा और वो कुछ यूज़ के लायक हो जाएगा, ठीक है। And minimising the environmental pollution, तो इसमें तो काफ़ी काफ़ी सारी चीज़ें हैं। Over drawing of ground water नहीं होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि इंडस्ट्री में ऑब्वियसली वी नो दैट कि यहाँ पानी की बहुत ज़रूरत होती है, ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो वो ग्राउंड वाटर को बहुत ज़्यादा मोटर लगा के, पंप लगा के वो ओवर ड्रॉ करते हैं, which is not at all good, ठीक है। वो लीगली उस चीज़ को ध्यान देना ज़रूरी है। उसके बाद particulate matter in the air can be reduced by fitting smoke stack of factories with electrostatic precipitator scrubbers. तो यहाँ पर जब स्मोक uh, निकलता है, uh, जो चिमनीज होते हैं, ठीक है, तो उनमें से बेसिकली पार्टिकल्स का अब्जॉर्बर लगा देना चाहिए, जिसकी वजह से जो ज़्यादा डिस्चार्ज है, ठीक है, ज़्यादा पोल्यूशन वाला डिस्चार्ज है वो ना निकले। स्मोक और smoke can be reduced by using oil और गैस इंस्टेड ऑफ कोल। तो ऑब्वियसली कोयले को जलाने से ज़्यादा स्मोक निकलता है, ठीक है, आ, उसकी कंपैरिजन में अगर ऑयल या गैस यूज़ किया जाए तो दैट विल बी बेटर। जैसे आपको पता होगा कि गाड़ियों में भी हम पेट्रोल, आजकल पेट्रोल और डीजल वाली व्हीकल्स कम होती जा रही हैं धीरे धीरे, और अब सीएनजी वाली गाड़ियाँ आने, because that is causing less pollution comparatively. Machinery and equipments can be used and generator should be fitted with the silencer, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी मशीनरीज या जनरेटर्स वो भी यूज़ किया, जो साउंड पोल्यूशन, नॉइज़ पोल्यूशन कर रहे हैं, उसमें साइलेंसर फिट करके और नॉइज़ पोल्यूशन को कम किया जा सकता है। Noise absorbing material may be used apart from personal use of ear plugs and earphones, okay, of course. तो यहाँ पर ऐसा नहीं कि सिर्फ ईयर प्लग और ईयरफोन से काम चल जाएगा, इससे तो हम हमारी नॉइस हमको कम सुनाई देगा, लेकिन जो जो पोल्यूशन हो रहा है, दूसरों को दिक्कत हो रही है, उसके लिए हमको वही जैसे यहाँ बताया साइलेंसर, उस तरह के नॉइज अब्जॉर्बिंग मटेरियल लगाने ज़रूरत है, ज़रूरी है। Almost all machinery can be redesign to increase the energy efficiency and reduce noise, ठीक है। तो यानी कि चाहे कोई भी फैक्ट्री की किसी भी मशीनरी की बात करें तो उसको ज़रूरत है कुछ ऐसे टेक्नोलॉजीज को इम्प्रूव करने की कि वो एनर्जी एफिशिएंट बने और साथ में वो जो पोल्यूशंस हैं जैसे नॉइज़ पोल्यूशन वो भी ना करे या कम करे, ठीक है। तो इसी के साथ गाइज हमारा ये चैप्टर होता है तमाम। अगर कोई पार्ट अगर छूट गया हो या कोई पार्ट अगर आपको नहीं समझ में आया तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और बाकी मेरे ख्याल से अब एक चैप्टर और बचा है तो वो कर लेंगे हम अगली बार। Thank you guys, thank you for watching, see you again next time, bye.